Hello everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Class 12 Political Science की दूसरी बुक का first chapter Challenges of Nation Building. तो ये चैप्टर आज मैं आपको लाइन बाय लाइन पढ़ाऊंगी एंड एक एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। मैं Simran Sahni हूं और मैं अपने चैनल पे इलेवन ट्वेल्थ की ह्यूमैनिटीज के सभी सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ, चाहे वो ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल हो, सोशोलॉजी हो, साइकोलॉजी हो एंड इवन इंग्लिश और फिजिकल एजुकेशन भी। तो अगर आप Class 12 के बोर्ड एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो या आप CUET के लिए पढ़ रहे हो या फिर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बेसिक तैयार कर रहे हो, तो detailed NCERT explanation each and every subject का आपको मिलेगा मेरे चैनल पे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक गिवन है अगर बाकी सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो, और अगर Political Science पढ़ना है तो उसकी भी प्लेलिस्ट गिवन है। ईच एंड एवरी चैप्टर को मैंने बहुत कम समय में बहुत क्लियर फॉर्मेट में पढ़ा दिया है, so you can go and study. तो आज का चैप्टर शुरू करते हैं। आज का चैप्टर है हमारा Challenges of Nation Building. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है गाइस हमारी इंटायर Political Science का, और वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आज आप जानोगे हमारी कंट्री के ओरिजिन के बारे में कि जब हमारा देश जो है ब्रिटिशर्स से आजाद हुआ तो गाइस पता है आपको इतने सारे चैलेंजेस, मुश्किल हालातों का हम लोगों ने सामना करा, बट हमारे जो नेशन के लीडर्स थे और जो हमारी जनता है सभी ने मिलकर किस तरीके से उन चैलेंजेस को फेस करा और आज के समय पे हम देखो गाइस वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है। हमारी कंट्री में हमने उन सब चैलेंजेस को कैसे फेस करके उनसे उभरे, हम लोग कैसे बाहर आए उन सब चीज़ों से, और कैसे हम जो है यूनिटी इन डाइवर्सिटी वाली कंट्री बने। आज हमारे यहाँ पे इतने सारे डाइवर्सिटी के लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, वो सब कैसे हुआ आज आप जानोगे अपने इस चैप्टर के थ्रू। तो बेसिकली हम भारतीय होने के नाते अपनी कंट्री के बारे में आज बहुत कुछ जानने को मिलेगा आपको इस चैप्टर से, Challenges of Nation Building. Notes की टेंशन नहीं लेनी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम आईडी का लिंक गिवन है, वहां पे मैं हर नोट्स को अपलोड करती रहती हूँ, तो वहां से देख सकते हो। ठीक है, चलो शुरू करते हैं अपने चैप्टर को, Challenges of Nation Building. पहला टॉपिक आता है Challenges for the new nation, यानी कि न्यू नेशन मतलब हमारा देश नया क्यों कह रहे हैं, क्योंकि हमें मिल गई थी आजादी ब्रिटिशर्स से। तो हमें आजादी कब मिली थी पता है आपको? 14-15 अगस्त की रात को 12 बजे के करीब, आप मान लो मिडनाइट, हमारे देश की आजादी जो है घोषित कर दी गई थी। तभी हम लोग भी Indians celebrate the Independence Day on fifteenth of August. ठीक है, 12 बजे के बाद ही हमें आज़ादी मिल चुकी थी, मतलब रा-, रात को। एंड जब हमें आज़ादी मिली थी तो उसी दिन रात को जो है जवाहरलाल नेहरू जी, जो हमारी कंट्री के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर बने, उन्होंने एक स्पेशल असेंबली बुलाई, स्पेशल मीटिंग करी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सभी जो बाकी मेंबर्स थे उनके साथ में, और उस मीटिंग में उन्होंने एक स्पीच दी जिसका नाम है ट्रिस्ट विद डेस्टिनी। उस स्पीच के बारे में कभी आप गूगल पे, अ, सर्च करके पढ़ सकते हो कि क्या कुछ उन्होंने अपनी कंट्री को वादे करे थे, क्या क्या विजन के बारे में डिस्कशन करा था ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच में। अभी के लिए वन मार्कर में जरूर याद रखना, एग्जाम में पूछा जाएगा कि कब जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का स्पेशल सेशन बुलाया गया था। तो गाइज At the night, night में करा था। देखो आप, एड्रेस द स्पेशल सेशन, किसने? हमारे prime minister ji, first prime minister ji Jawaharlal Nehru ji ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का स्पेशल सेशन करा था उस रात को। कौन सी रात को? जिस दिन हमें जो है इंडिपेंडेंस घोषित हो गई थी, और वहाँ उन्होंने स्पीच दी थी। उस स्पीच का नाम था tryst with destiny. Red colour से मैंने बॉक्स लगा रखा है, वन मार्कर है, याद कर लो, ठीक है। ये वो मोमेंट था जिसके लिए हम हर एक इंडियन कितने ही सालों से वेट कर रहे थे कि हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी मिल जाए, एंड फाइनली हमें आज़ादी मिली थी। बट देखो गाइस, हुआ क्या कि जिस, जिस तरीके से हमने आज़ादी जो है जो हमने चाही थी, उससे में क्या हुआ, हमारे साथ में एक बहुत दुख, दुख भरी घटना हुई कि हमारे जैसे ही हमें आज़ादी मिली, ब्रिटिशर्स ने क्या करवा दिया, हमारा पार्टीशन करा दिया। पार्टीशन से क्या हुआ, बहुत सारा वायलेंस क्रिएट हुआ। It was very painful process, ठीक है। डिवीजन ऑफ हार्ट्स कहा जाता है पार्टीशन को, कि हमारे देश को जो है, हमारे देश को पार्टीशन कर दिया गया, हमारे देश को जो है इतने सारे बुरे हालातों को झेलना पड़ा, इतने लोगों की मौत हुई, इतने छोटे-छोटे बच्चे अनाथ हो गए, इतने सारे लोगों के घर उजड़ गए। इवन जिस दिन इंडिपेंडेंस डे जो है, जिस दिन हमें पता चला हमें आज़ादी मिल गई है, तो इतने सारे लोग जो पाकिस्तान में रह रहे थे और इतने सारे लोग जो अभी जैसे हम कहें जो हमारे इंडिया के थे, India Muslims in India and Hindus and Sikhs in Pakistan, उन, उनको तो बस ये क्या हो रहा था, उनको बस भागना पड़ रहा था। इतना वायलेंस क्रिएट हो गया पार्टीशन के समय पे हमारे यहाँ, उन्हें अपने घर छोड़ छोड़ के आने पड़ रहे थे, बीच रास्ते में उनको जो है कोई लूट लेता था और बहुत वायलेंस क्रिएट हो रहा था। ऐसी सिचुएशन में हमें अपनी आज़ादी मिली थी, बट उस सब चीज़ों को भी हमने ओवरकम करा, उस सब चीज़ों को भी हमने जो है फेस करा। तो ये सब आप अब जानोगे इस चैप्टर से। तो हमें इंडिपेंडेंस तो मिला, जश्न हुआ, आज़ादी का जश्न मनाया गया, बट उस आज़ादी के जश्न में हमने पेनफुल प्रोसेस ऑफ पार्टीशन को भी जो है फेस करा। यही बात आपको बता रखी है कि ये वो मोमेंट है जिसका हम सालों से इंतजार कर रहे थे, बट जब हमें पा-, जब हमें इंडिपेंडेंस मिली तो तब हमें पार्टीशन को भी फेस करना पड़ा। पता है आपको पूरे वर्ल्ड में किसी भी कंट्री ने ऐसी सिचुएशन नहीं झेली थी जैसी वो इंडिपेंडेंट हुए। अभी तो हम इंडिपेंडेंस मिली, अभी, अभी तो हम आज़ाद हुए और इतना कुछ हमें झेलना पड़ा था, ठीक है। और इस सब के बीच में भी जो हमारे नेशनल लीडर्स थे, पता है, उन्होंने हमारे से करे हुए वादों को वो नहीं भूले कि अरे इतनी दंगा हो रहा है, इतने राइट्स हो रहे हैं, इतने लोगों के घर उजड़ गए, क्या कुछ नहीं हो रहा था उस समय हमारी कंट्री के अंदर। बट फिर भी जो हमारे नेशनल लीडर्स थे उन्होंने आज से नहीं, जब से नेशनल मूवमेंट शुरू हुआ था, दो वादे करे थे हमारे देशवासियों को और सबने पक्का मान रखा था कि ये दो गोल्स हैं, ये दो ट्विन गोल्स हैं कि जैसे ही हमें आज़ादी मिलेगी, this is what we have to do in our country. तो वो दो गोल्स क्या थे, वो जिस दिन हमें आज़ादी मिली उस दिन पक्का था कि अब इंडिया को ये दो गोल्स को जो है अकम्प्लिश करना है। क्या थे वो दो गोल्स, ये देखो ये क्वेश्चन लिखा है, बोर्ड एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। What were the twin goals जिस इंडिपेंडेंस डे वाले दिन डिसाइडेड थे, किसी को एक दूसरे से कहने की जरूरत नहीं थी, सबको पता था अब इंडिया आज़ाद हो गया, ये दो गोल्स को सबसे पहले इंडिया जो है फुलफिल करेगा। वो टू गोल्स क्या थे, फर्स्ट गोल क्या था, वो two goals everyone agreed upon. देखो यहाँ लिखा है फर्स्ट गोल क्या था, that after independence we shall run our country through democratic government. ये पक्का था हमारे नेशनल लीडर्स को और इंडिया की जनता को ने एक दूसरे को हम सबको पता था कि जैसे ही हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी मिलेगी हम अपनी कंट्री में डेमोक्रेसी लाएंगे। एक ये बात बिल्कुल हमारा गोल था अचीव करना, और दूसरा गोल था that government will be run for the good of all, particularly poor and the socially disadvantage group. यानी कि अब जो गवर्नमेंट बढ़ेगी फ्री इंडिया की, वो बहुत ज़्यादा जो है फोकस करेगी पॉवर्टी एलिवेशन के लिए, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने हमारा बहुत नुकसान करा था, इकोनॉमी को बहुत नुकसान पहुँचाया था, बहुत सारे इंडियन जनता जो थी पॉवर्टी में थी, बहुत गरीबी थी, तो उस गरीबी को हटाना था। और साथ ही के साथ में जो सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप थे इंडिया में, जो हमारे यहाँ डिस्क्रिमिनेशन होता था कास्ट के ऊपर और कलर के ऊपर और जो जेंडर के ऊपर, जो भी टाइप के डिस्क्रिमिनेशन कंट्री में थे, उस सबको गवर्नमेंट को हटाना था और साथ में पॉवर्टी एलिवेशन करना था। ये दो बातें ट्विन गोल्स पक्के थे भाई, अब इंडिया को ये फुलफिल करने हैं। बट ये फुलफिल करने वॉज not easy. क्यों नहीं था? क्योंकि मैं आपको बता चुकी भाई जैसी हम इंडिपेंडेंस मिली, हम सोचते भाई अब ऐसे इंडिपेंडेंस हो गई, अब डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करनी है, गवर्नमेंट लड़ी है, हमें जैसी इंडिपेंडेंस मिली हमें पार्टीशन फेस करना पड़ा, इतने सारे लोगों की उसमें जो है डेथ हो गई, इतनी सारी प्रॉब्लम्स को हमने फेस करा। बट स्टिल इस प्रॉब्लम्स में भी हमारे लीडर्स ने जो कहा था वो उसको भूले नहीं, धीरे धीरे करके हमने सब कुछ गोल्स को अचीव करा। ठीक है, तो चलो आते हैं अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में। और ये फोटो को ध्यान से देखिए, ये इस पे पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। ये प्राइम मिनिस्टर है हमारे first prime minister Jawaharlal Nehru ji, ये रेड फोर्ट पर है 15 अगस्त 1947 को। And what is he doing, उन्होंने जो है इंडिया का जो फ्लैग है वो जो है झंडा जो है हमारा वो लहराया है, होइस्ट करा है 15 अगस्त को। तो अभी आज तक जो है हमारे यहाँ जब भी 15 अगस्त होती है, इंडिपेंडेंस डे को जो हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो लाल किले पे जो है हमारा इंडिया का फ्लैग जो है वो फहराते हैं और फिर हमारी जो वो परेड होती है। ठीक है, तो ये जो है तब से हमारे यहाँ पे जब 15 अगस्त जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी उस दिन से लेके आज तक हम तभी अपने इंडिपेंडेंस डे को इसी शौक के साथ और इसी हैप्पीनेस और जो है जश्न के साथ सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, तो ये पूरा आप देख सकते हो, ये जवाहरलाल नेहरू जी है and all Indians are there, और ये लाल किले के जो है पास में यहाँ पे हमारा फ्लैग होस्टिंग हुआ है। ठीक है, चलो अब अगला हम अपना टॉपिक पढ़ते हैं, थ्री चैलेंजेस। अब थ्री चैलेंजेस क्या हुआ भैया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अब आपको बताया जाएगा कि इंडिया को भाई दो गोल अचीव करने थे, एक डेमोक्रेसी लानी थी, एक पॉवर्टी हटानी थी, एक जो पूरी डिस्क्रिमिनेशन कास्ट कलर जेंडर पे होता था सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप को, उनके लिए हमारे कंट्री में से डिस्क्रिमिनेशन हटाना था। बट वो करना आसान नहीं था, बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस थे कंट्री में। उनमें से तीन चैलेंजेस के बारे में मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, that what were the three challenges जो हमारी कंट्री ने इंडिपेंडेंट मिलते ही जो है हमें झेलना पड़ा। हम इंडिपेंडेंट हुए, ये तीन आप ऑब्स्टेकल्स कहो हमारे सामने थे, ये तीन चीज़ें थी, चैलेंजेस थे हमारे सामने। उनमें से सबसे पहला चैलेंज क्या होता है? टू शेप अ नेशन। अब आप कहोगे शेप अ नेशन मतलब क्या हो गया? कंट्री बनाना। अरे कंट्री तो हमारी थी ही नहीं गाइस, हमारे सामने ये बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंज था कि हमें अपनी कंट्री को ठीक से शेप करना था। हमारी कंट्री बहुत बड़े कॉन्टिनेंटल साइज की थी, काफ़ी बड़ी कंट्री है हमारी, ठीक है, और साथ ही के साथ में हमारी कंट्री में बहुत सारी डाइवर्सिटी थी। इतने इतने रिलीजन के लोग, इतने इतने वेराइटी ऑफ जो है कल्चर के लोग, कोई बंगाली, कोई महाराष्ट्रियन, कोई पंजाबी हो गया, कोई गुजराती हो गया। अगर आप साउथ साइड में देखोगे तो वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स हैं, different different food items, different different languages लोग बोल रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट सेलिब्रेट कर रहे हैं फेस्टिवल्स को। तो हमारा कंट्री क्या है? डाइवर्सिटी है, बहुत सारे टाइप के लोग हैं हमारी कंट्री के अंदर। अब हमारा काम क्या था? टू शेप अ नेशन। अब हमें इन सब डाइवर्सिटी के लोगों को इकट्ठा एक कंट्री में जो है नेशन में हमें शेप करना था। ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज था। हमारे यहाँ पे अलग अलग लैंग्वेजेस लोग बोलते हैं, अलग अलग कल्चर के लोग हैं, अलग अलग रिलीजन के लोग हैं। और उस समय पे, उस जमाने में पता है ऐसा सोचा जाता था कि एक ऐसी कंट्री जिसमें इतनी लैंग्वेजेस के लोग रह रहे हैं, इतने कल्चर के लोग रह रहे हैं, वो साथ में नहीं रह पाएंगे। तो ऐसा लोग तो सोचते थे, बाहर वाले लोग ऐसे सोचते थे कि इंडिया का तो और कोई छोटे छोटे टुकड़ों में इंडिया ना बढ़ जाए, कि इतने लैंग्वेज के लोग कहने लगे अरे हमारी अलग कंट्री बना दो, इस लैंग्वेज के कल्चर के लोग कहने लग जाए हमारी अलग कंट्री बना दो। बट नहीं, हमने ऐसा नहीं होने दिया। तो हमारा फर्स्ट चैलेंज क्या था? To shape a nation. At that time हमें ये पक्का पता था कि भाई हमें जितनी भी डाइवर्सिटी है हमारी कंट्री के अंदर उसे इंडिया में ही सेटल करना है, और हमने किया भी। We are unity in diversity. आज के समय पे आप कितना खुश होते हो, भाई हमारे यहाँ तो इतने कल्चर है, घूमने जाओ, कभी पंजाब जा रहे हैं वहाँ का कल्चर अलग, साउथ साइड जा रहे हैं वहाँ का कल्चर अलग, गुजरात जा रहे हैं अलग। तो अब हमें ये क्या लगता है, अब हमें ये बहुत बड़ी जो है अपने इंडिया की क्वालिटी लगती है, अब हमें ये एक वरदान लगता है। बट उस समय पे क्या था, उस समय पे ऐसा सोचा जाता था कि इस चीज़ के वजह से इंडिया की यूनिटी में प्रॉब्लम आएगी। और जब पार्टीशन हुआ तो लोगों को ऐसा लगा भी कि भाई जैसे पार्टीशन हो गया कि मुस्लिम्स के लिए अलग कंट्री बना दी गई जो है पाकिस्तान, तो मे बी और जो पॉपुलेशन है वो भी ऐसा कुछ करना चाहे। तो सबसे बड़ा चैलेंज क्या था हमारे सामने कि हमें अपनी यूनिटी बनानी थी कंट्री की, हमें यूनाइटेड इंडिया बनाना था। तो first challenge was to make our nation, ठीक है। Second challenge was to establish democracy. अब तुम कहोगे दीदी डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करना क्या चैलेंज है, कह दो डेमोक्रेसी आ गई। बट हमारे लीडर्स को पता था कि सिर्फ कहना नहीं है डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी को एक्चुअली अपनी कंट्री में इस्टेब्लिश करना है। क्योंकि पता है आपको जब आज़ादी मिलती है ना, काफ़ी सारे देश ऐसे ही करते हैं, कह देते हैं डेमोक्रेसी आ गई, बट अंदर खाते उनके देश में कोई डेमोक्रेसी नहीं चल रही होती है, वही करप्ट रूल चलने लगता है, कभी मिलिट्री रूल आ जाए। सोच सकते हो आप कुछ ऐसी कंट्रीज़ के बारे में जहाँ पे ऊपर से तो दिखाई दे रहा है डेमोक्रेसी है, इंटरनल पॉलिटिक्स में कोई डेमोक्रेसी नहीं है। बट हमारी कंट्री के जो लीडर्स हैं, हमारे नेशनल लीडर्स, उन्होंने हमें प्रॉमिस करा था कि हमारी कंट्री में डेमोक्रेसी सिर्फ ऑन पेपर नहीं रहेगी, ठीक है, हमारे यहाँ पे डेमोक्रेसी लागू की जाएगी। हमारे यहाँ पे तभी हमारी कंट्री ने जब हमारी कॉन्स्टिट्यूशन बनी, हमें फंडामेंटल राइट्स जो है ग्रांट करे, राइट टू वोट दिया हर सिटीजन्स को कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे चाहे गर्ल हो, बॉय हो, मेल हो, फीमेल हो, जब भी वो जो है एक सर्टेन लिमिट क्रॉस करेंगे उसके बाद उनको जो है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पर राइट टू वोट मिल जाएगा। नो मैटर कौन सी कास्ट के हैं, नो मैटर वो कौन से जेंडर के हैं, ठीक है, नो मैटर इनकम क्या है उनकी, नथिंग। तो हमारी कंट्री में हमें ये सब लागू करना था, तो इसलिए सेकेंड चैलेंज क्या था कि हम डेमोक्रेसी अडॉप्ट करें। दूसरा कि इंडिया अडॉप्ट करेगी representative democracy and the parliamentary form of government. इसका मतलब क्या है, इलेवेंथ में हमने पढ़ा है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी मतलब कि हम जो जनता के लोग हैं हम अपना रिप्रेजेंटेटिव चूज करेंगे जो हमारे लिए जो है देश को चलाएंगे। जैसे जब इलेक्शन हुए हमने मोदी जी के लिए जो है वोट करा, हमने बीजेपी के लिए जैसे मोदी जी जीते, ठीक है, तो हमने क्या करा, हमने उनको अपना लीडर चूज करा। Now he takes decision for us, he is our prime minister, ठीक है। तो वैसे ही जो है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी मतलब कि इलेक्शंस होंगे, वहाँ पे बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी आएंगी, वो आपको जो है अपना अपना जो है पॉलिसीज़ दिखाएंगी, जिस पॉलिटिकल पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे उनका लीडर जो है प्राइम मिनिस्टर बन के जो है हमारी कंट्री के जो है पूरा उनका पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमारे यहाँ पे चलाएंगे, ठीक है। अब आप अमेरिका में देखोगे वहाँ पे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, वहाँ पे आप क्या देखते हो कि जब भी इलेक्शन होता है तो प्रेसिडेंट बन-, आप प्रेसिडेंट के लिए वोट करते हो? नहीं, प्रेसिडेंट के लिए इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं हमारे यहाँ पे, ठीक है। हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में चलते हैं, हमारे यहाँ प्राइम मिनिस्टर जी का जब इलेक्शन होता है, जो हमारे लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, तब हम डायरेक्ट वोटिंग करते हैं, ठीक है। और वहाँ अमेरिका में क्या है, वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा बहुत Political Science के बच्चों इलेवेंथ में भी पढ़ा था, ये सब समझते हुए चलना। तो इंडिया को क्या अडॉप्ट करना था, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, वो भी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। और हमें ये करना था कि भाई डेमोक्रेसी सिर्फ बातों में ना रह जाए, डेमोक्रेसी एक्चुअली इस्टेब्लिश हो हमारी कंट्री के अंदर, फ्री फेयर वे में इलेक्शन हो, लोगों को फंडामेंटल राइट्स मिले और जो कुछ भी डेमोक्रेसी प्रॉमिस करती है वो हमारी कंट्री में लागू हो। थर्ड चैलेंज क्या था? Third challenge was to ensure development. ये सबसे बड़ा चैलेंज था क्योंकि ब्रिटिशर्स, भैया अगर आपने इंडियन इकोनॉमिक्स है, आपके पास में इकोनॉमिक्स है तो आप पढ़ोगे इंडियन इकोनॉमी के फर्स्ट चैप्टर में, मैं पढ़ाऊंगी आपको कि कितना नुकसान हमारा ब्रिटिशर्स ने करा था। भारत जो एक सोने की चिड़िया थी, इन्होंने इतना नुकसान करा हमारा, हमारे को पूरा एक्सपोर्टर बना दिया था रॉ मटेरियल का, इतना लूटा इन्होंने हमारी कंट्री को कि हमारी कंट्री उस समय बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली वीक हो गई थी, ठीक है। तो अब ना थर्ड चैलेंज क्या था कि भाई कंट्री की इकोनॉमी बढ़ाओ, हमारे को अपने देश का जीडीपी, इनकम लेवल सब कुछ बढ़ाना था। एंड इसमें एक और होता है डेवलपमेंट में कि सिर्फ इकोनॉमी, सिर्फ पैसे का डेवलपमेंट नहीं करना था। दूसरा जो सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप थे, जो सोसाइटी में हमारे यहाँ जैसे अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिस थी, और भी बहुत सारे जो है मेल फीमेल के बीच में, औरतों के साथ जो है, फीमेल्स के साथ जो है डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, किसी पर्टिकुलर कास्ट के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, उस सबको एंड करना था।
हमें अपनी कंट्री में। ये था हमारा थर्ड चैलेंज। तो थर्ड चैलेंज को एक बार रीड कर लो, बुक में क्या लिखा है। तो the third challenge was that हम लोगों को अपनी कंट्री में क्या करना था, इकोनॉमिक डेवलपमेंट लेकर आना था एंड जो है सोशो कल्चर डेवलपमेंट भी लाना था कि every citizen will be treated equally in our country. Here again the constitution clearly laid down the principle of equality and special protection to socially disadvantage group and religious, यानी कि जो सोशली डिसएडवांटेज ग्रुप है उन्हें हम स्पेशली अब हमें प्रोटेक्ट करना है, ये हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया। अब हमारे को जो है ये वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है हमारा, ये आप रीड कर सकते हो जब आप एनसीईआरटी चेक करोगे। ये हमारे को जो है पार्टीशन के बारे में बता रखा है कि पार्टीशन के बाद कैसे जो है पोएट्स ने जो है अपना दुख जो है पोएम्स के फॉर्म में जो है उसको दिखाया था। तो let's read about the partition now. Okay, तो अब स्टार्ट करेंगे अपना next topic, partition, displacement and rehabilitation. इसमें सबसे पहले हम पार्टीशन के बारे में जानेंगे that partition क्या है और पार्टीशन क्यों हुआ, पार्टीशन कैसे हुआ, पार्टीशन जब हुआ तो क्या-क्या प्रॉब्लम हमारी कंट्री में है और पार्टीशन के कॉन्सिक्वेंस क्या-क्या हुए। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। तो 14 15 अगस्त 1947 को एक नहीं दो नेशन स्टेट बनती है, एक नहीं दो देश बनते हैं from the British India. British India क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि उस समय हमारे पे ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे तो ब्रिटिश इंडिया बोला जाता था। तो जब ब्रिटिशर्स जो है भारत को जो है, जब हम ब्रिटिशर्स चले गए हमारे यहाँ से, तो हमारे को जो है वो क्या करवा के गए, हमारा पार्टीशन करा के गए। अब पार्टीशन क्यों हुआ ये जानते हैं, ठीक है। अब पार्टीशन इसलिए हुआ था because of a theory जो प्रपोज करी गई थी बाय the Muslim league, जिसको कहा जाता है टू नेशन थ्योरी। इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा डिस्क्राइब टू नेशन थ्योरी। ये एनसीईआरटी में लाइंस मार्क कर दिया, यही आपको लिखनी है, ठीक है। तो टू नेशन थ्योरी क्या है? According to the two nation theory advanced by Muslim League. किसने दी थी two nation theory? Muslim League ने। वन मार्कर क्वेश्चन है, मार्क कर लो, एमसीक्यू में आएगा, सीयूईटी में आएगा, बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो मुस्लिम लीग ने एडवांस करी थी टू नेशन थ्योरी, और क्या कहा था मुस्लिम लीग ने इस थ्योरी में, that India consist of not one but two types of people, कि इंडिया में दो तरह के लोग हैं, एक हिंदू है और एक मुस्लिम है। इसलिए उन्होंने डिमांड करा मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान एक separate country for the Muslims, ठीक है, कि भाई पाकिस्तान बना दो एक separate country for the Muslim. जो कांग्रेस है, हमारी जो कांग्रेस पार्टी थी उस समय में, इंडियन नेशनल कांग्रेस, उन्होंने इस थ्योरी को अपोज करा कि नहीं नहीं ऐसे पाकिस्तान जो है, डिमांड फॉर पाकिस्तान को उन्होंने अपोज करा। बट अपोज करने का जो है रिजल्ट नहीं हमें मिला। जो भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुई 1940s में, क्योंकि तब ब्रिटिशर थे ना भैया, उन्होंने करवाया हमारा पार्टीशन, हमने तो मना करा, कांग्रेस ने मना करा, इंडियन बहुत सिटीजन्स ने मना करा, even there were some Muslims who didn't wanted the partition, but फिर भी ब्रिटिशर्स ने क्या करवाया, हमारा पार्टीशन करा दिया। जो भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए between the Congress, Muslim League और ब्रिटिशर्स के बीच में, डिसीजन फाइनली यही हो गया कि एक न्यू कंट्री बनेगी फॉर the Muslims, जिसका नाम होगा पाकिस्तान, ठीक है। तो चलो भैया ठीक है, इन्होंने कह दिया कि भाई जब इंडिया आज़ाद होगा तो दो नेशन बनेंगे, एक इंडिया होगा, दूसरा होगा पाकिस्तान। चलो the process of partition और क्या क्या प्रॉब्लम्स आई हमारे सामने जब हमने पार्टीशन के प्रोसेस को लागू करा, ठीक है। तो it was decided that India would be divided into two country. Decide हो गया जी इंडिया दो भागों में बढ़ जाएगी, एक रहेगा हमारा इंडिया, दूसरा हो जाएगा पाकिस्तान, ठीक है। ये पार्टीशन का जो प्रोसेस था बहुत पेनफुल भी था कि भाई जो हमारा, जो हम लोग हैं, हम सब एक साथ रहते थे, हमें डिवाइड कर दिया जाएगा। पेनफुल तो था ही, उसके साथ में इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल था। ये करना कोई आसान काम नहीं था कि ऐसे देश को आधे को आप अलग कर दोगे। It was very difficult. तो इसलिए कहा गया कि कैसे करा जाएगा पार्टीशन देश का, on the principle of religious majority. याद कर लो इस लाइन को, ये एग्जाम में पूछा जाएगा। पार्टीशन किस बेसिस पे करने को फाइनलाइज करा कि इंडिया का पार्टीशन होगा रिलीजियस मेजोरिटी के बेसिस पे। रिलीजियस मेजोरिटी मतलब क्या हुआ कि जिस एरिया में हिंदू ज़्यादा हैं वो इंडिया बन जाएगा, और जिस एरिया में मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, मेजॉरिटी में होगी, उसको पाकिस्तान बना दिया जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ को फाइनलाइज करा गया कि ये तो भैया जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा होंगे उसको पाकिस्तान बना देंगे, रेस्ट तो इंडिया रहेगा ही, बाकी का तो पूरा देश इंडिया ही रहेगा। अब ये आइडिया आपको बहुत सिंपल लग रहा होगा, ठीक है, जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा उसको पाकिस्तान बना दो, बट ये जो है बहुत मुश्किल था। ये भी बहुत मुश्किल था करना कि जहाँ मुस्लिम ज़्यादा है उसको पाकिस्तान बना दो। क्यों था मुश्किल, चलो ये जानते हैं। यही है प्रॉब्लम्स जो हमने फेस करी थी ड्यूरिंग the partition, ठीक है। तो बेसिकली दो जगहें थी जहाँ पे मुस्लिम कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा थी। ये देखो मैंने यहाँ पे जो है क्वेश्चन लिख रखा है, जैसे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। देखो why it was difficult to implement religious majority. Religious majority क्या हुई, जहाँ मुस्लिम ज़्यादा पाकिस्तान बना दो, जो हिंदू है वो तो इंडिया रहेगा, ठीक है। तो ये इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। क्यों मुश्किल था, ये रीज़न फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, दो जगह थी जहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटी में थी, एक था वेस्ट में और एक था ईस्ट में, ठीक है। ओके, तो ये हो गया हमारा इंडिया, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ हमारे यहाँ पे, मैं आपको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाती हूँ। वो देखो आप हमारा मैप जो मैंने पेस्ट करा है उसमें आपको सही से समझ में आएगा। अब क्या हुआ, क्या कहा गया कि रिलीजियस मेजोरिटी चलेगी, जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा है वो पाकिस्तान में आते हैं। बट इंडिया में क्या हुआ, एक जगह थी यहाँ वेस्ट में जहाँ पे मुस्लिम पीपल की पॉपुलेशन ज़्यादा थी, और एक जगह यहाँ ईस्ट में बंगाल के पास में, और यहाँ वेस्ट में क्या पंजाब के पास में, जहाँ पे मुस्लिम पीपल की पॉपुलेशन ज़्यादा थी। अब कोई एक ऐसा, अब इन्होंने क्या कहा, जहाँ मुस्लिम ज़्यादा उसे पाकिस्तान बना देंगे। क्या कोई तरीका है जिससे वेस्ट और ईस्ट को ज्वाइन करके आप एक नेशन बना दोगे? नहीं ना। तो भाई इन्होंने क्या करा, भैया पाकिस्तान बनेंगे पर दो पाकिस्तान बनेंगे, एक बन जाएगा वेस्ट पाकिस्तान, एक बन जाएगा ईस्ट पाकिस्तान। वेस्ट पाकिस्तान जो अभी भी पाकिस्तान है वो वाला पाकिस्तान है, और जो ईस्ट पाकिस्तान है आज के समय पे बांग्लादेश बन चुका है। वो बांग्लादेश कैसे बना ईस्ट पाकिस्तान, वो आप थर्ड फोर्थ चैप्टर में पढ़ लोगे, और फर्स्ट बुक में मैंने पढ़ा भी दिया है आपको, ठीक है। तो भाई इन्होंने ऐसा डिसाइड करा कि सिंपल पॉसिबल तो था नहीं, मुस्लिम जहाँ पे ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान बन जाएगा। दो जगहों पे थे, एक वेस्ट में थे एक ईस्ट में थे, there is no way you can join east and west together. तो इसलिए दो पाकिस्तान बनाना फाइनलाइज हुआ कि एक बनेगा वेस्ट पाकिस्तान और एक बनेगा ईस्ट पाकिस्तान, और बीच में हमारी कंट्री इंडिया, ठीक है। तो ये चीज़ को डिसाइड हुआ। बट ये भी जो है फॉलो कहना बहुत आसान था, दो कंट्रीज़ बना दो, ये भी बहुत मुश्किल था। आगे सुनो इसमें भी क्या क्या प्रॉब्लम्स अब इस चीज़ में क्या प्रॉब्लम आई, अब तुम सोचोगे कि दीदी इस चीज़ में क्या प्रॉब्लम आई वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान में। हाँ, प्रॉब्लम ये आई देखो कि ये जो एरिया जहाँ पे हम कह रहे हैं वेस्ट है और जो ईस्ट है जहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटी में है, ऐसा नहीं था कि वहाँ पे हिंदूज़ एंड सिख्स या कोई और लोग नहीं रहते थे, वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा हिंदूज़ एंड जो सिख थे वो रहा करते थे। तो अब क्या किया जाए, तो यही हुआ कि फिर उन लोगों को इंडिया में भेज दिया जाएगा। तो वो सब चीज़ों को डिसाइड ही नहीं किया गया था पंद्रह अगस्त तक। तो पंद्रह अगस्त को क्या हुआ, जो मुस्लिम्स इंडिया में रह रहे थे और जो हिंदूज़ और सिख्स जो है पंजाब में और ये इस साइड पे रह रहे थे, ईस्ट ईस्ट पाकिस्तान जो बना था उस वाली साइड पे जो रह रहे थे, उन्हें पता ही नहीं था कि भाई अब क्या होगा हमारे साथ में, और अभी डिटेल में पढ़ाऊँगी, ठीक है। तो फिर जो है आपने देख लिया कि ये डिसाइड करा कि वेस्ट और ईस्ट पाकिस्तान बनेगा और बीच में हमारी कंट्री होगी इंडिया, डन। अब देखो इसमें फर्स्ट सेकंड प्रॉब्लम क्या है कि हर मुस्लिम नहीं चाहता था कि जो है पाकिस्तान बन जाए, ठीक है। इनमें से एक एग्जाम्पल आपको दे रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, जिनका नाम है खान अब्दुल गफ्फार खान। ये एक लीडर थे नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस के, इनको फ्रंटियर गांधी बोला जाता है। भर भर के वन मार्कर है यहाँ पे, पूरा याद कर लो इसको। Khan Abdul Ghaffar Khan ji north western frontier province के लीडर थे ये, ठीक है। इनको फ्रंटियर गांधी बोला जाता था। ये मुस्लिम थे, बीइंग अ मुस्लिम इन्होंने टू नेशन थ्योरी को अपोज कर, इन्होंने कहा हमें नहीं चाहिए अगले देश, हम सब साथ में इकट्ठे रहेंगे। इवेंचुअली इनकी बात को तो माना नहीं गया और एन डब्ल्यू एफ पी जहाँ के ये लीडर थे नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस, उसको भी पाकिस्तान के साथ जो है मर्ज कर दिया जाता है। थर्ड प्रॉब्लम क्या हुई, तो फर्स्ट प्रॉब्लम क्या थी कि भैया एक जगह पे सारे हिंदू मुस्लिम, जो मुस्लिम पे मुस्लिम जहाँ पे थे मेजोरिटी में दो जगह पे थे, वेस्ट और ईस्ट में। पहली प्रॉब्लम आई तो कहा दो पाकिस्तान बना देंगे। दूसरी प्रॉब्लम, हर मुस्लिम नहीं चाहता था कि अलग कंट्री बने, दूसरी प्रॉब्लम ये। तीसरी प्रॉब्लम ये हुई that two of the Muslim majority provinces of British India, British India की दो एरियाज थे जहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटी में थे, पंजाब और बंगाल, ठीक है, ठीक है, यहाँ मुस्लिम मेजोरिटी में थे, बट ऐसा नहीं था कि यहाँ पे बाकी पॉपुलेशन नहीं थी, यहाँ पे बहुत सारे हिंदूज भी रहते थे, सिख्स भी रहते थे। तो इसलिए कहा गया कि इन दोनों प्रोविंसेस को, प्रोविंसेस मतलब हो गया स्टेट जो ब्रिटिशर्स के अंडर में थी उस ज़माने में, कहा गया कि इनका बायोफिकेशन करेगा जाएगा on the religious majority at the district level और इवन लोअर लेवल। जैसे कि जो पंजाब है, जैसे अब ब्रिटिश इंडिया के पंजाब में जो है मुस्लिम्स मेजोरिटी में थे, पर हिंदू और सिख भी तो थे, तो ऐसा क्या आ गया कि ये पंजाब का जो है और जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी जो है पार्टीशन करा जाएगा, बाइफिकेशन करा जाएगा, जहाँ पे पंजाब के अंदर भी मुस्लिम ज़्यादा होंगे वो पंजाब बन जाएगा पाकिस्तान का, और जहाँ पे जो है हिंदूज़ और सिख ज़्यादा होंगे वो पंजाब बन जाएगा इंडिया का। तभी there are two Punjabs, you know, Pakistan में भी एक पंजाब है, ठीक है। तो ये सब इन्होंने कहा, but this decision was not taken under fourteen fifteen August. भाई चौदह पंद्रह अगस्त तक ये डिसीजन नहीं लिया गया तो, तो बहुत सारे पंजाब में रहते हुए हिंदूज और सिख और बहुत सारे इंडिया में रहते हुए मुस्लिम्स, उनको पता ही नहीं था जिस दिन इंडिपेंडेंस डे का जश्न मनाया जा रहा था कि भाई हम क्या करें। उनको रातों रात अपने घरों को छोड़ के भागना पड़ा जब दंगे फसाद शुरू हो गए थे।
और जो है रेफ्यूजी कैंप्स में जाके अपना जो है उन्हें जीवन फिर आगे का व्यतीत करना पड़ा। बहुत समय बाद जाके जो है सिचुएशन फिर जाके ठीक हुई, ठीक है। अब फोर्थ प्रॉब्लम क्या थी? The fourth problem was the the problem of minorities on the both sides of the border. Minority मतलब क्या हो गया? हिंदू और सिख बन गए माइनॉरिटी फिर न्यूली क्रिएटेड पाकिस्तान में, और मुस्लिम्स बन गए माइनॉरिटी इंडिया के अंदर, ठीक है। ऐसा तो नहीं है ना सब इधर से उधर पहुंच गए। जब पार्टीशन हुआ हमारा, बहुत सारे हिंदूज और सिख्स जो है पाकिस्तान में रह गए थे, बहुत सारे मुस्लिम जो थे इंडिया में थे, ठीक है। ये चीज़ आपको बुक में बता रखी है। Lack of Hindus and Sikh in the areas that were now in Pakistan and equally large number of Muslims on Indian side of Punjab and Bengal and even Delhi तक बहुत सारे मुस्लिम्स थे, उनको जो है ट्रैप्ड महसूस होने लगा। ये बात मैं अब तो मैं पांच बार बता चुकी हूँ, बताई अब जा रही हैं। उनको बहुत ट्रैप महसूस हुआ, उन्हें ऐसा लगा कि भाई जो फ्रीडम, जो आज़ादी हम इतने सालों से, इतनी सेंचुरीज से चाह रहे हैं, आज जब हमें आज़ादी मिली है तो हम अपनी ही कंट्री में माइनॉरिटी बन गए हैं एंड किसी को नहीं पता था कि आगे कैसे होगा, आगे कैसे हम जो है जैसे पंजाब और सिख जो थे वो हम इंडिया कैसे पहुंचेंगे, हमारा घर तो यहाँ है, हम तो सालों से इधर पंजाब में रह रहे हैं, अब हम इंडिया वाले में जो पंजाब बन चुका है इंडिया में हम कैसे पहुँचेंगे। And the Muslims in India कि उनको नहीं पता था कि अब वो वहाँ पाकिस्तान तक कैसे जाएंगे, उनका घर बाहर छोड़ के वो वहाँ कैसे जाए। ये सब डिसाइड पंद्रह अगस्त तक नहीं हुआ था। तो रातों रात जब दंगे शुरू हो गए तो लोगों को अपना घर से भागना पड़ा, अपने जो है वो जो है कोई चल के गए, कोई ट्रेनों में गए, ट्रेनों में भी आग लगा दी जाती थी। आपने शायद कुछ मूवीज़ देखी हो रिलेटेड टू पार्टीशन, तो आपने देखा होगा दैट कैसा जो है लोगों ने कितना वायलेंस को जो है उन्होंने देखा, ठीक है। तो the minorities on the both side of the border were left with no option except to leave their home often at few hour notice. क्या होता था, कुछ घंटों के नोटिस पे दंगे शुरू हो जाते थे, ऐसा अनाउंस कर दिया जाता था कि सामान पैक करो एंड आपको जाना पड़ेगा, क्योंकि दंगे शुरू हो गए थे मुस्लिम्स एंड हिंदूज़ के बीच में, इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी। मेनली कहाँ हो रहे थे ये, जहाँ पे ये वाला बायरिफिकेशन करना था ना डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, पंजाब में और बंगाल में सबसे ज़्यादा हो रहे थे, क्योंकि वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी पार्टीशन होना था कि वहाँ से हिंदूज़ और सिख्स को यहाँ ले जाना था, यहाँ के मुस्लिम्स को वहाँ भेजना था। तो this was the major problem. अब पढ़ते हैं, आपने देख लिया पांच प्रॉब्लम, हाँ, चार प्रॉब्लम हमने पढ़ी। फर्स्ट प्रॉब्लम क्या था कि भैया दो, दो पाकिस्तान बनने की डिसाइड हुआ। दूसरी प्रॉब्लम, हर मुस्लिम नहीं चाहता था कि अलग पाकिस्तान बने। तीसरा प्रॉब्लम क्या हुआ कि नॉन मुस्लिम, जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज थे वहाँ पे नॉन मुस्लिम भी रहा करते थे, जैसे हिंदू सिख यहाँ पे हैं, तो उनका क्या होता। तो फिर डिसाइड करा इन्होंने कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी बायरिफिकेशन करा जाएगा, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बायरिफिकेशन कर देते। बट फोर्थ प्रॉब्लम ये आई कि भैया डिस्ट्रिक्ट लेवल का बायरिफिकेशन पंद्रह अगस्त तक नहीं हुआ था। तो जब आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था तो बहुत सारे लोगों को जो है माइनॉरिटी वो बन चुके थे अपने नए देशों में, और उन्हें पता ही नहीं था कि अब हम कैसे जो है इंडिया पहुँचेंगे हिंदूज़ और सिख्स को, और यहाँ के मुस्लिम को ये नहीं समझ में था कि अब हम कैसे जाएँ न्यूली क्रिएटेड पाकिस्तान में। शॉर्ट शॉर्ट नोटिस पे जब दंगे शुरू हुए, लोगों को अपने घर छोड़ के भागना पड़ा, एंड बीच रास्ते में क्या क्या हुआ उनके साथ, क्या क्या उन्हें झेलना पड़ा वो आप जानोगे नेक्स्ट टॉपिक में, कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ पार्टीशन। ठीक है, चलो आते हैं हमने नेक्स्ट टॉपिक में, कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ पार्टीशन। तो अगर हम पार्टीशन की बात करें गाइस, तो ईयर 1947 को कहा जाता है most abrupt, unplanned and tragic transfer of population. यानी कि हिस्ट्री में हमारे वर्ल्ड के ऐसा नहीं हुआ कि ऐसा अनप्लान्ड वे में जो है पॉपुलेशन का ट्रांसफ़र हुआ हो। पॉपुलेशन को पता ही नहीं था, रातों रात उन्हें अपने घरों को छोड़ के भागना पड़ा। ह्यूमन हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ। प्रॉब्लम्स क्या क्या आई, कॉन्सिक्वेंस क्या हुए जिस दौरान पार्टीशन हुआ। इंडियंस में, इंडिया में से मुस्लिम्स जा रहे थे पाकिस्तान की तरफ और पाकिस्तान से हिंदूज और सिख्स आ रहे थे जब इंडिया की तरफ, क्या क्या उन्हें झेलना पड़ा जानते हैं। तो फर्स्ट आपको बता रखा है there were killings and atrocities on both sides of the border. ये कॉन्सिक्वेंसेज है पार्टीशन के, ये आता है लॉन्ग आंसर में आपके बोर्ड एग्जाम में। तो किलिंग्स हुई, एट्रोसिटीज़ हुई, यानी कि बहुत दंगे हुए, बहुत लोगों की जानें गई both sides of the border. ऐसा नहीं था कि सिर्फ इंडिया में हो रहा था, पाकिस्तान में भी, इंडिया में, दोनों जगह पे। In the name of religion, religion के नाम पे एक कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी के लोगों को मार रही थी, उन्हें जो है, अ, they were killing each other. Cities like Lahore, Lahore कहो और जो है अमृतसर और कोलकाता जो है वो कम्युनल जोन्स बन गए थे। यहाँ इतने दंगे हुए कि यहाँ कम्युनल जोन्स बन गए थे, यानी कि जो मुस्लिम थे वो उन एरियाज़ में नहीं जाते थे जहाँ पे हिंदू और सिख रहते थे, और हिंदू उन एरिया में नहीं जाते थे जहाँ मुस्लिम रहते थे। क्योंकि गाइज यही तो प्रॉब्लम हुई थी ना कि इन्होंने डिसाइड तो करा ही नहीं था पार्टीशन से पहले कि ऐसे ऐसे आप लोग इधर उधर पहुँच जाओगे। नहीं, अमृतसर के अंदर मुस्लिम भी थे, हिंदू भी थे, सिख भी थे। कोलकाता में मुस्लिम भी थे, हिंदू भी थे, सिख भी थे। ठीक है, अब एक ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान बनना था, तो वहाँ के भैया अगर आप जो है, जो वहाँ पे हिंदू और सिख हैं उन्हें इंडिया आना था, और जो यहाँ इंडिया में साइड पे जो मुस्लिम थे उन्हें वहाँ जाना था। ये सब कुछ डिसाइड नहीं हुआ था, तो दंगे शुरू हुए, और जब दंगे शुरू हुए तो फिर कम्युनल जोन बन गए। हिंदू मुस्लिम के इलाके में नहीं जाते थे, मुस्लिम हिंदू के इलाके में नहीं आते थे। लोगों को कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ पार्टीशन का, सेकंड कॉन्सिक्वेंस, लोगों को रातों रात अपने घरों को छोड़ के भागना पड़ा एंड इमेंस सफरिंग हुआ। ऐसा नहीं रास्ते पे चुपचाप चल के जाने, नहीं, जब वो चल के भी जा रहे होते थे अटैक्स हो जाते थे, कोई मारने आ जाता था उनको। You will see, पढ़ो आप यहाँ पे। Minorities on the both side of the border fled their home and often secure temporary shelter in the refugee camps. भाई जिस आज़ादी के लिए इतने सालों से जश्न मनाने के लिए वेट करा था, आज़ादी कैसे मिली कि अपने घर छोड़ के रेफ्यूजी कैंप्स में जाके उन लोगों को रहना पड़ा। ठीक है, ऑफन जो उनकी लोकल पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन थे, जिस स्टेट में, जिस जगह पे, जिस जिस जगह पे बचपन से रह रहे थे, वहीं की एडमिनिस्ट्रेशन ने, वहीं की पुलिस ने उनकी मदद नहीं करी। They travel to the other side of the new border by all means. जैसे लोगों को पता चला वहाँ पाकिस्तान की तरफ से हिंदू हो सिख, यहाँ इंडिया से मुस्लिम्स जो थे, जब कहा कि भैया आप तो वो पाकिस्तान बनेगा तुम वहाँ जाओ और आप इधर आओ, तो भैया बहुत मुश्किल हुआ उनको। कोई बुलक कार्ट पे जा रहे हैं, कोई साइकिल पे जा रहे हैं, कोई जो है ट्रेन में जा रहे हैं। If you have grandparents, तो अगर कोई उन, उन्होंने को पार्टीशन के समय का अगर पता हो उन्हें याद हो तो आप उनसे खुद पूछना, वो आपको खुद बताएंगे that what happened during that time. Even during this journey जब वो जा रहे हैं अपना सामान पैक करके रास्ते में, बहुत सारी मूवीज़ में हमें पार्टीशन रिलेटेड ये दिखाया गया है, डॉक्यूमेंट्रीज आप देख सकते हो, तो उसमें क्या होता था, दे वर अटैक्ड। इवन वुमेन जो थी उनको जो है किडनैप कर लिया जाता था। वुमेन, ऐसा नहीं है, बोथ, बोथ the religions, ठीक है, वुमेन को जो है किडनैप कर लिया जाता था एंड उनको जो है फोर्स करा जाता था कन्वर्ट करने को उनके रिलीजन को, एंड मैरिज करने को फोर्स करा जाता था बाय the debtor. जैसे जिसने किडनैप करा, मे बी दूसरे रिलीजन की गर्ल को अगर किडनैप कर लिया है तो फिर उनको कहा जाता था कि आप हमारे रिलीजन में कन्वर्ट हो। कुछ फैमिलीज़ ने क्या करा, क्योंकि रास्ते में जाते हुए जो वुमेन थी उनको किडनैप कर लिया जाता था, बच्चियों को किडनैप कर लिया जाता था, गर्ल्स को जो है किडनैप कर लिया जाता था, तो कुछ कुछ इवन फैमिलीज़ ने फैमिली ऑनर के नाते अपनी जो घर की लड़कियां जो थी उन्हें खुद ही मार दिया था। In many cases womens were killed by their own family. अपनी फैमिली ने अपनी बेटी को मार दिया घर की, for preserving the family honour, क्योंकि पता था कि रास्ते में जाते हुए कुछ भी हो सकता है, ठीक है। Those who did manage to cross the border, जिन्होंने क्रॉस कर लिया बॉर्डर, उन्हें जाके रेफ्यूजी कैंप्स में रहना पड़ा और बहुत सारे बच्चे जो है अनाथ हो गए थे, बहुत सारे पेरेंट्स जो थे उन्होंने अपने बच्चों को खो दिया था। राइटर्स ने, पोएट्स ने, फिल्म मेकर्स ने इस वाले पेन को बहुत बार जो है पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी बहुत मूवीज़, बहुत सॉन्ग्स, बहुत पोएम्स के थ्रू इस पेन को शो करा है, ठीक है। और इनमें से कोई अगर आपने भी पार्टीशन रिलेटेड मूवी देखी है तो आप भी बताना। तो पार्टीशन को डिस्क्राइब करा जाता है एज डिवीजन ऑफ हार्ट्स, ठीक है। तो ये वन मार्कर क्वेश्चन में आप याद रखना, ठीक है। तो ये याद रखो। अब पार्टीशन के एक और पॉइंट है जो आपको समझना है कि गाइस you know partition सिर्फ ये नहीं था कि लोगों का हुआ था कि भाई लोगों को इधर से उधर पॉपुलेशन को शिफ्ट हो रहा है, नहीं, इवन कंट्री के एडमिनिस्ट्रेटिव अपरेटस, कंट्री की हर चीज़ का, कंट्री के बैंड कितने हैं, कंट्री की स्टेशनरी कितनी है, कंट्री के पास कंट्री की फाइल्स जो हो गई, रेलवेज हो गया, हर इक्विपमेंट तक का हमारा जो है पार्टीशन हुआ था। Things like table, chair, typewriter, paper clip, books, musical instrument of police band, employees of government, railways were also divided. हर चीज़ को डिवाइड करा गया था। एंड अबव ऑल ये बहुत वायलेंट सेपरेशन था। बता आपको 80 लाख लोगों की जो है माइग्रेशन करा उन्होंने इधर से उधर पॉपुलेशन ने, 80 लाख लोग, और वो भी बिना बताए ऑन the spot उनको दंगल के समय पे उनको जो है माइग्रेट करना पड़ा through across the border, and between 5 to 10 lakh people were killed. 5 से 10 लाख लोगों की मृत्यु हो गई थी। उस समय पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं हुआ करती थी, तो उस समय आज के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा है, आप सोच नहीं सकते हो कि कितने लोगों की जानें गई during the partition related violence, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, यहाँ आपको आएगा आफ्टर the partition क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस की गई, ठीक है। तो आफ्टर the partition, partition होने के बाद भी ऐसा नहीं है प्रॉब्लम फेस नहीं की गई, आफ्टर the partition also हमें अपनी पॉलिटिक्स में बहुत मेजर डिसीजन लेने थे। अब वो क्या थे चलो जानते हैं, ठीक है। तो आफ्टर the partition हमें बहुत बड़ा एक डीप इशू इंडिया में आ चुका था, The leaders of the Indian national struggle did not believe in the two nation theory, यानी कि हमारे जो नेशन के लीडर्स थे इंडियन, बहुत सारे ऐसे लीडर्स थे जो टू नेशन थ्योरी में मानते नहीं थे, बट फिर भी इंडिया का तो पार्टीशन करा दिया गया था। तो इससे ये क्वेश्चन हुआ कि अब इंडिया का क्या होगा, कि इंडिया अब कैसा नेशन बनेगा, या हिंदू नेशन, क्या इंडिया एक हिंदू नेशन बन जाएगा?
इंडिया भी
क्योंकि टू नेशन थ्योरी में तो ये क्या गया ना कि दो लोग होते हैं इंडिया में, मुस्लिम्स एंड जो है हिंदूज है, तो मुस्लिम के लिए एक अलग कंट्री बना दी जाए। बट हमारी कंट्री के बहुत सारे लीडर इस चीज़ में बिलीव नहीं करते थे। Even after the partition, partition होने के बाद भी हमारी कंट्री में 12% टोटल पॉपुलेशन के जो है मुस्लिम्स थे 1951 में भी। तो यानी कि पूरी पॉपुलेशन के 12% जो है मुस्लिम्स थे इवन इन 1951। पार्टीशन के होने के कुछ सालों बाद ही हम भी अगर आप देखो तो बहुत सारे मुस्लिम हमारी कंट्री में तब भी थे। तो फिर उन वो माइनॉरिटी बन चुके थे अब हमारी कंट्री में। अब क्वेश्चन मार्क ये आया कि अब उनका क्या होगा। और ये नहीं कि सिर्फ मुस्लिम्स थे, खाली हिंदू थोड़ी थे हमारी कंट्री में, हमारी कंट्री में सिख्स भी थे, हमारी कंट्री में जैन्स भी हैं, हमारी कंट्री में बुद्धिस्ट भी है, पारसीज भी है, जूस भी है। तो बाकी रिलीजन के लोगों को क्या होगा? पार्टीशन ने ऑलरेडी जो है बहुत कुछ करवा दिया था, बहुत इतना वायलेंस क्रिएट करा दिया था। अब बाकी लोगों को क्या होगा? जो मुस्लिम हैं उनका क्या इंटरेस्ट रहेगा कंट्री के अंदर हमारी, जो बाकी धर्म है उनका क्या इंटरेस्ट रहेगा हमारी कंट्री के अंदर। हमारे नेशन के लीडर से पूछा जाता था कि अब आपकी कंट्री कैसे चलेगी, will you, किस टाइप का आपका नेशन होगा। तो आपको पता है हमारी कंट्री के लीडर्स ने क्या जवाब दिया, दैट हमारी कंट्री क्या बनेगी, एक सेक्युलर नेशन बनेगी। ठीक है, क्या बनेगी, एक सेक्युलर नेशन। सेक्युलर मतलब क्या होता है गाइस, जहाँ पे हर रिलीजन की इक्वली रिस्पेक्ट की जाए। हमारी कंट्री के लीडर्स ने कहा that India should not be a country that give superior status to adherents of one faith and inferior to those who practice another religion. Even after partition हमारी कंट्री में बहुत सारे मुस्लिम्स थे, बहुत सारे हमारे यहाँ पे और धर्म के लोग भी थे, जैसे कि बुद्धिस्ट हो गए एंड जो है क्रिश्चियंस हो गए, जूस वर there. तो टू नेशन थ्योरी तो उस बेसिस पे हुई थी ना that there are two people, Hindu and Muslim. तो उसके बाद क्या किया जाए इंडिया का, will India be a Hindu nation, ऐसे ऐसे क्वेश्चन किए जाते थे।
Hindu
तो हमारी कंट्री के लीडर्स ने कहा नो, हमारी कंट्री में हम नहीं चाहते थे टू नेशन थ्योरी के हिसाब से पार्टीशन हो। अब जब हो गया है तो then also हम अपनी उसी बात पे रहेंगे that India में सेक्युलरिज्म फॉलो होगा। हमारे यहाँ पे जो है ऐसा नहीं होगा कि एक रिलीजन एंड एक फेथ के लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाएगी और दूसरे लोगों को जो है इंफीरियर फील कराया जाएगा।
एक रिलीजन।
No, India will be a secular nation. आप किसी भी रिलीजन के हो, किसी भी जो है पावर में आप बिलीव करते हो, जिनमें भी आप बिलीव करते हो, जिसको भी आप वर्शिप करते हो, आप जो है आपको इंडिया की सिटीजनशिप मिलेगी। एंड इंडिया ने तभी हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें बहुत बड़ा बड़ा मेंशन हमने कर रखा है that India secular nation. Secular मतलब इलेवेंथ क्लास में पूरा सेक्युलरिज्म का चैप्टर पढ़ा था इस पॉलिटिकल थ्योरी की बुक में, दैट ई और हमारे लिए सभी रिलीजन सेम है, हम किसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, किसी को जो है इन्फीरियर फील नहीं कराएंगे। बीइंग एन इंडियन, हमारी इंडियन सिटीजनशिप के लिए हम कौन है, we are Indian, we are भारतीय। ठीक है, तो चलो ये भी आपका टॉपिक कंप्लीट।
ये चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। ओके, तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं consequences of partition with points बता रही हूँ क्योंकि एग्जाम में ये लॉन्ग आंसर में आने वाला है क्वेश्चन, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट क्या हुआ कॉन्सिक्वेंस ऑफ पार्टीशन का, there were killing and atrocities on both sides of border, बहुत सारी किलिंग एट्रोसिटीज हुई दोनों साइड पे। सिटी जो लाहौर और अमृतसर थी वो क्या और कोलकाता क्या बन गए, कम्युनल जोन्स, मीनिंग मैं आपको बता चुकी हूँ। सेकंड क्या हुआ आपका, minorities both side of the border पे उन्हें जो है अपने घरों को छोड़कर भागना पड़ा है, रिफ्यूजी कैंप्स में अपने आगे के जीवन को बहुत समय तक व्यतीत करना पड़ा। एंड जिस सम दौरान थर्ड कॉन्सिक्वेंस यहाँ पे गिवन है, जिस दौरान वो जा रहे थे, जब वो जो है माइग्रेट कर रहे थे from India to Pakistan and Pakistan to India, उस दौरान भी उनके साथ जो है बहुत ज़्यादा किलिंग एट्रोसिटीज़ हुई, उन पे जो है जो है अटैक कर दिया जाता था, ठीक है। वुमेन को जो है जो है किडनैप कर लिया जाता था, दे वर ब्रूटली ट्रीटेड, बच्चे जो थे रास्ते में कई बच्चों की डेथ हो जाती थी, कभी उनके पेरेंट्स की डेथ हो जाती थी एंड बहुत लोगों को मार दिया जाता था, ठीक है। फोर्थ क्या हुआ, फॉर लैक ऑफ रेफ्यूजीज, मतलब कि इतने सारे लोगों के लिए इंडिया के फ्रीडम मतलब क्या हो गया था कि वह रेफ्यूजी कैंप्स में आके उन्हें अपने लाइफ फॉर ईयर्स तक उन्हें पता है आपको रहना पड़ा था, ठीक है। फिफ्थ कॉन्सिक्वेंस आपको बस ये बताना है कि किस तरीके से राइटर्स एंड पोएट्स ने ये पार्टीशन का जो डिस्प्लेसमेंट ऑफ पॉपुलेशन हुआ, जो वायलेंस क्रिएट हुआ, उसके ऊपर शॉर्ट स्टोरीज पोएम्स बनाई है। नेक्स्ट कॉन्सिक्वेंस ऑफ पार्टीशन में आपको ये भी मेंशन करना है दैट सिर्फ लोगों का पार्टीशन नहीं हुआ था, इवन जो कंट्री के एसेट्स थे उनका भी पार्टीशन करा गया था। फाइनेंशियल एसेट जैसे कि जो भी मैंने आपको बता दिया, ये बैंड हो गए, ये जो स्टेशनरी थी, इक्विपमेंट्स हो गए कंट्री के, हर चीज़ का पार्टीशन जो है किया गया था, ठीक है। प्रॉब्लम आफ्टर पार्टीशन क्या थी, that there was a question mark that अब इंडिया में जो माइनॉरिटीज़ रह गई थी, जैसे कि अभी भी जो मुस्लिम बचे थे और जो बाकी धर्म के लोग थे, उनके साथ इंडियन गवर्नमेंट कैसा जो है ट्रीट करेगी, how will India deal with the minorities, किस टाइप का नेशन इंडिया बनेगा। तो हमारे नेशन लीडर्स ने आंसर क्या करा था, that India will become a secular nation, हमारी कंट्री हर धर्म को इक्वल मानेगी, किसी को इंपॉर्टेंस नहीं देगी, किसी को इंफीरियर फील नहीं कराएगी। बीइंग एन इंडियन आपको सिटीजनशिप मिलेगी on the basis that you are Indian, कोई आपका धर्म वर्म कोई चीज़ को नहीं माना जाएगा, all are equal in front of our constitution आप कह सकते हो, ठीक है। चलो अब हमारा एक नेक्स्ट टॉपिक आता है महात्मा गांधी जी के बारे में, तो हम जानेंगे महात्मा गांधी जी के बारे में। तो आपको पता है 15 अगस्त 1947 को जब सब लोग फ्रीडम का जश्न मना रहे थे, उस समय पे महात्मा गांधी जी ने किसी भी जश्न में जो है अपना जो है वो पार्टिसिपेट नहीं करा था। क्यों नहीं करा था? क्योंकि उस समय वो कोलकाता में थे, क्योंकि वहाँ पे हिंदू मुस्लिम के दंगे बहुत ज़्यादा हो रहे थे। क्यों हो रहे थे? क्योंकि वहाँ ईस्ट पाकिस्तान बनना था ना गाइस। तो जब ईस्ट पाकिस्तान वहाँ बनना था तो वहाँ पे जो है बाइफिकेशन होना था, वो जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी, कोलकाता में भी और पूरे बंगाल में, और वो तब तक हुआ नहीं था। तो हिंदू मुस्लिम के बीच में दंगे शुरू हो गए। तो वो महात्मा गांधी जी को बहुत बुरा लगा। महात्मा गांधी जी ने क्या कहा था? नॉन वायलेंस आपको क्या करना है? आपको सत्याग्रह करके अपनी बात मनवानी है, आपको वायलेंस पे नहीं जाना है। बट उनके प्रिंसिपल जो पूरी लाइफ उन्होंने इंडियंस को सिखाया, पूरे लोगों को सिखाया, उनके सामने वो सब उन्हें टूटता हुआ दिखाई दिया कि दंगों में लोग क्या कर रहे थे? वायलेंस ही तो कर रहे थे, एक दूसरे को मार रहे थे, ना बच्चों को देख रहे थे, ना किसी को नहीं परवाह नहीं करते थे, सबको मार रहे थे सब लोग, ठीक है। तो इसलिए गांधी जी को बहुत बुरा लगा और गांधी जी ने जश्न में हिस्सा नहीं लिया। इनफैक्ट वो कोलकाता में रहे और उन्होंने परसुएट करा हिंदू और मुस्लिम को कि वो जो है गिव अप करे वायलेंस को, शांति से जो है इस प्रक्रिया को करे अपना जो है डिस्पर जो है माइग्रेशन की। गांधी जी के वहाँ रहने का जो है, गांधी जी के वहाँ रहने का थोड़ा इफेक्ट भी पड़ा, थोड़ी बहुत कम्युनल हार्मनी बनी थी between Hindus and Muslim. But then after that क्या हुआ, एक समय ऐसा भी था कि दोबारा से दंगे शुरू होते हैं कोलकाता के अंदर ही, तो तब गांधी जी ने क्या करा, fast until death to bring peace. उन्होंने वहाँ कोलकाता में रहकर ही कहा कि मैं खाना नहीं खाऊंगा, I will fast until death, जब तक यहाँ पे पीस नहीं होगी। तो उससे वहाँ कोलकाता में पीस आई, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मंथ यानी कि अगस्त में हमें फ्रीडम मिला, तो आप मान लो सितंबर में, सितंबर के करीब करीब जो है गांधी जी दिल्ली पहुंच जाते हैं। ओके, तो गांधी जी जब दिल्ली में आते हैं तो गांधी जी दिल्ली में आके जो है हमारी गवर्नमेंट को कहते हैं दैट आप लोग सारे ड्यूज़ क्लियर करो जो भी हमारे पाकिस्तान गवर्नमेंट को जो है अब रह गए हैं, और साथ ही के साथ में जो है इंडिया के अंदर मुस्लिम्स को है डिग्निटी के साथ रहने देना चाहिए, ठीक है।
और जो
तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जब गांधी जी ने वहाँ पे आके फास्ट करा तो गांधी जी की बात मान ली हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है।
फाइनली गांधी जी जो है गांधी जी अब इस समय
की डेथ के बारे में पढ़ते हैं तो गांधी जी को जो है खतरा था अब इस समय पे गांधी जी की जान को बाय सम हिंदू एक्सट्रीमिस्ट। तो ऑन 30 जनवरी 1948 क्या होता है, एक ऐसे ही हिंदू एक्सट्रीमिस्ट जिनका नाम था नथुराम गोडसे, उन्होंने गांधी जी जब वो ड्यूरिंग इवनिंग प्रेयर में अपने दिल्ली में थे, वो गांधी जी के पास जाते हैं एंड वहाँ पे उनको थ्री बुलेट्स फायर करते हैं, यानी कि उनको गोली मार देते हैं एंड तभी गांधी जी की जो है वहाँ पे डेथ हो जाती है, ठीक है, जैसे ही ठीक है, जैसे ही गांधी जी की डेथ होती है तीस जनवरी 1948 को, तो है कि जो भी अभी तक दंगे चल रहे थे इंडिया के, पाकिस्तान के, जिस भी कोने में पार्टीशन रिलेटेड जो एंगर वायलेंस चल रहा था, वो सब एकदम से रुक जाता है, सब लोग एकदम से हैरान हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, कम्युनल हेटेड बिल्कुल एंड हो जाती है जब लोग देखते हैं कि उनके जो है नेशनल हमारे जो है फादर ऑफ इंडिया जो हम कहते हैं महात्मा गांधी जी, उनकी डेथ हुई, गांधी जी को सब जो है बहुत इज्जत करा करते थे, वो हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में जो है आप गांधी जी का रोल पढ़ चुके हो पिछली क्लासेस में।
डेथ हो जाती है। ये लिखा ऑलमोस्ट
तो even Indians all the Pakistani जो अब थे सब लोग बहुत शौक में आ गए थे, सब लोगों के मन से वो नफ़रत वो जो है वो सब चला गया, सब दुखी थे गांधी जी की डेथ पे। एंड कम्युनल जो है बेसिकली जो ये दंगे वंगे हो रहे थे, कम्युनल पॉलिटिक्स होनी अब एंड हो जाती है। एंड गांधी जी की डेथ कब हुई, थर्टी जनवरी नाइनटीन फोर्टी एट को, ठीक है। चलो अब अगले टॉपिक पे आते हैं हम अपने। अब हम पार्टीशन के बारे में गाइस सब कुछ जान चुके हैं, ठीक है। अब आप जानोगे कि भाई ये ब्रिटिशर्स थे बहुत चालू, इन्होंने क्या करा, जब पार्टीशन हमारा करवा दिया पहले तो, ठीक है, जब हमें इंडिपेंडेंस दी, यानी हमें जो है आसानी से आज़ादी दे दे, पहले हो गया गाइस हमारा पार्टीशन। उसके अलावा इन्होंने एक बहुत बड़ी मुसीबत हमारे लिए क्रिएट करके गए थे, that was regarding the princely states. अब ये प्रिंसली स्टेट्स क्या होती हैं, देखो ब्रिटिश इंडिया डिवाइडेड था बिटवीन the Indian provinces और प्रिंसली स्टेट। अब प्रिंसली स्टेट क्या होता है, आप इस वाले मैप से देखो भाई, इंडिया में बहुत सारे राजास थे, बहुत बड़े बड़े हमारे यहाँ राज घराने थे, बहुत बड़े बड़े महाराजास थे हमारे इंडिया में, जब ब्रिटिशर्स ने आके हमारे पे राज करा तब भी। अब भाई हर राजा को तो जो है ब्रिटिशर उस समय पे जो है उनसे सब कुछ उनकी गद्दी नहीं छीन सकते थे, तो ब्रिटिशर्स ने क्या कर दिया था, प्रिंसली स्टेट्स बनानी थी जब वो इंडिया में रूल कर रहे थे। प्रिंसली स्टेट्स का मतलब ये था कि कुछ ऐसे एक कंट्री, कुछ ऐसे स्टेट थी हमारी कंट्री के अंदर, वहाँ पे राजा का रूल था। कैसे राजा का रूल था कि जो इंटरनल पॉलिटिक्स थी उस उस स्टेट की वो तो राजा संभालते थे, बट जो एक्सटर्नल अफेयर थे वो सब ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में थे, यानी कि ब्रिटिशर्स के अंडर में राजा जो है अपनी गद्दी पे बैठते थे, अपने राजमहल में रहते थे और अपनी जनता को अपनी सभा के साथ डील करते थे। बट जो एक्सटर्नल अफेयर है कि बाकी इंडिया के बेसिस पे क्या डिसीजन लेने हैं वो सब हमारी ब्रिटिश गवर्नमेंट के हिसाब से ही चलता था और ब्रिटिश गवर्नमेंट ही सब कुछ चलाती थी। बस उन्होंने राजाओं को अलाउ कर रखा था इन the princely state, उनसे उनका राजघराना नहीं छीना था। कौन कौन सी ऐसी प्रिंसली स्टेट थी हमारे यहाँ, जैसे आप देख सकते हो गुजरात में, राजस्थान में, बलूचिस्तान की स्टेट में, जम्मू एंड कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट यानी कि यहाँ राजा का रूल था, हैदराबाद में निज़ाम का रूल था, ठीक है, आप राजा ही कह सकते हो, मैसूर में राजा का रूल था, ठीक है, बहुत सारी ऐसे, मणिपुर में जो है ये एक प्रिंसली स्टेट्स थी। बहुत सारी ऐसी स्टेट्स थी गाइस जहाँ पे जूनागढ़ यहाँ गिवन है आपको, जहाँ राजा का रूल था। यहाँ पे क्या है, क्या ब्रिटिश गवर्नमेंट कुछ नहीं करती थी? नहीं, ब्रिटिश गवर्नमेंट सारे फैसले वगैरह करती थी एक्सटर्नल पॉलिटिक्स के क्या कुछ चलेगा, बट जो इंटरनल अफेयर्स थे वो राजा साहब संभालते थे इन इन प्रिंसली स्टेट्स में। अब इन्होंने क्या कहा कि भाई जब, और बाकी ये जो येलो से मार्क्ड है इसमें सब कुछ ब्रिटिश गवर्नमेंट कर रही थी, इंटरनल लो एक्सटर्नल लो सारा कुछ देख रेख जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट करती है। जैसे ये यूनाइटेड प्रोविंस यूपी जो अब हम कह रहे हैं, ठीक है, बनारस लिखा है देखो, बिहार हो गया, सेंट्रल इंडिया, बॉम्बे, ठीक है, मद्रास, जो ये येलो वाली है, येलो वाली कौन है, ये प्रोविंशनल, प्रोविंशियल है। प्रोविंशियल मतलब ये पूरी ब्रिटिश के कंट्रोल के अंदर थी। तो इन्होंने क्या कहा कि ये जो ब्लू ब्लू से मार्क्ड है, जब ये जा रहे थे भाई साहब हमारे ये ब्रिटिशर्स यहाँ से, तो इन्होंने क्या कहा, ये राजा लोगों को कहा, प्रिंसली स्टेट्स को कहा कि अब हम तो जा रहे हैं, तो हमारे जाने से पैरामाउंटेसी ऑफ ब्रिटिश क्राउन भी एंड हो रही है। पैरामाउंटेसी ऑफ ब्रिटिश क्राउन क्या था कि भाई हम तुम्हारे अब बाहर के मामले संभालेंगे, तुम जो है अपनी जैसा अपनी संभाल रहे थे अपनी राज्यसभा को, अपनी प्रजा को वैसे संभालते रहो, ठीक है। बट अब हम जब जा रहे हैं तो पैरामाउंटेसी ऑफ ब्रिटिश क्राउन भी जो है एंड हो जाएगा। और अब आपका फैसला है, आपको इंडिया के साथ रहना तो इंडिया के साथ रहो, आपको पाकिस्तान के साथ जाना है तो पाकिस्तान के साथ जाओ, आपको अलग कंट्री बनानी है तो बना लो। समझ में आई मेरी बात? आप शॉक हो जाओगे इस बात को समझ के कि इन्होंने क्या कह दिया। उस समय पे वन थर्ड ऑफ लैंड जो था हमारी कंट्री का, ब्रिटिश इंडिया का बेसिकली, वो प्रिंसली स्टेट थी, ठीक है। मतलब बहुत सारे लोग, हम one out of four Indian lived under the prince का रूल, यानी कि राजा के रूल में रह रहे थे।
एंड इन्होंने क्या कह दिया, 565 प्रिंसली स्टेट्स थी इन ऑल, देखो यहाँ बुक में बता रखा है प्रिंसली स्टेट 565, यही कहेंगे ना, 565 प्रिंसली स्टेट्स थी। और इनको क्या कह दिया, एक ऐसा ऑप्शन दे दिए, तुम्हारी मर्जी है, या तो तुम इंडिया के साथ रह लो कि नहीं भैया हम तो इंडिया के साथ ही रहेंगे, we will be India, ठीक है, या तो तुम पाकिस्तान के साथ चले जाओ कि तुम कह दो कि नहीं हम तो पाकिस्तान के साथ जाएंगे, या तुम कह दो कि नहीं भैया हम तो अपनी अलग कंट्री बनाएंगे। तो इतना बड़ा इन्होंने हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर दी थी। और ये फैसला करने को ये नहीं कहा कि यहाँ की जनता कहेगी, जो राजा के अंडर में जनता रह रही है वो कहेगी इंडिया के साथ जाना, पाकिस्तान के अकेला देश बनाना है, उनके राजाओं को कह दिया कि राजा लोग डिसीजन लेंगे, जो करना है करो। अब ये जो है इतनी बड़ी प्रॉब्लम ये हमारे सामने जो है ऑन करके चले गए थे। हमें क्या करना था, अगर अब सोचो गाइस, अगर ऐसा हो जाता, अगर इनमें से ये फाइव सिक्स है, ये फाइव फाइव है, इनमें से किसी छः राजा भी अगर बोल दे, दस राजा भी अगर बोल दे कि हम अपना एक अलग देश बना रहे, तो सोचो हमारे इंडिया के तो और पार्टीशन होते चले जाते, और छोटे छोटे टुकड़ों में हमारी कंट्री बन जाती, और क्या ही होता हमारी कंट्री का, हमारी कंट्री यूनाइटेड इंडिया कैसे बनती। तभी फर्स्ट चैलेंज क्या था, टू शेप अ नेशन। तो अब क्या हुआ, कैसे हुआ, ये जानते हैं। ये प्रॉब्लम जैसी उन्होंने बोला कि आप अपनी अलग कंट्री बना सकते हो, तो कुछ सारे जो थे हमारे प्रिंसली स्टेट के राजा, उन्होंने कहा कि हम अपनी अलग कंट्री बनाएंगे। सबसे पहले जो रूलर ऑफ त्रावनकोर है, उन्होंने डिसाइड करा हम इंडिपेंडेंस लेंगे, त्रावनकोर को हम अलग देश बना देंगे। नेक्स्ट जो निज़ाम थे हैदराबाद के, हैदराबाद के निज़ाम को one of the richest man in the world बोला जाता था उस समय पे, उन्होंने भी यही कह दिया हम तो अपना अलग देश बनाएंगे Hyderabad. Rulers like Nawab of Bhopal, जो भोपाल के नवाब थे उनका भी मन नहीं था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को ज्वाइन करने का, ठीक है। और बहुत सारी अलग प्रिंसली स्टेट्स के ऐसे लोग थे जो, जो लोग नहीं, जो लीडर्स थे, जो उनके राजा थे, वो चाह रहे थे कि भैया हम जो है अपना अलग कंट्री वगैरह हम बना लेंगे, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये थी, तो भाई अब आप सोचो क्या होता हमारी कंट्री का अगर जो है ये अलग-अलग अपनी कंट्री बना लेते। और दूसरा ये था कि भाई दूसरा हमारा एक और गोल था, अब याद करो जब मैंने आपको ट्विन गोल्स बताए कि हमें अपनी कंट्री को डेमोक्रेसी पे चलाना है। और आपको पता है ये जितनी भी प्रिंसली स्टेट्स थी इनमें डेमोक्रेटिक रूल नहीं हो रहा था। ये प्रिंसली स्टेट में जितने भी लोग रहते थे वो बहुत परेशान थे, वो दुखी थे राजा के रूल से, क्योंकि राजा का रूल डेमोक्रेटिक रूल नहीं था। एंड they wanted कि ब्रिटिशर्स के जाने के बाद उन्हें डेमोक्रेसी मिले, उन्हें पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मिले, वो इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करे। तो दोनों ही तरफ से हमें ये सिचुएशन को सॉल्व करना ज़रूरी था, क्योंकि हमारे दो गोल्स कि हमें इंडिया को एक यूनिटी एंड डाइवर्सिटी वाला नेशन बनाना है और डेमोक्रेसी लानी है, वो तभी पूरे होते जब ये सब प्रिंसली स्टेट इंडिया में ही रहती। अब कैसे हुए प्रिंसली स्टेट्स इंडिया में ही मर्ज, वो जानते हैं हम। तो जब इतना बड़ा बॉम्ब गिराया ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर, तो हमारी गवर्नमेंट ने क्या डिसीजन लिए, कैसे गवर्नमेंट ने कहा कि क्या किया जाएगा। तो हमारी इंटेरिम गवर्नमेंट, इंटेरिम गवर्नमेंट मतलब जैसी हमें आज़ादी मिली थी ऐसा नहीं एकदम से गवर्नमेंट बन गई थी, हमारे प्रॉपर इलेक्शन तो अभी आप सेकंड चैप्टर में पढ़ो, जो है हमारी इंटेरिम टेम्परेरी गवर्नमेंट आप बेसिकली कह सकते हो, वो हमारी बन गई थी।
बट।
उन्होंने कहा कुछ भी हो जाए हमारी कंट्री के और टुकड़े नहीं होने चाहिए, जो भी मीन्स पॉसिबल होगा हम अपनी कंट्री को यूनाइटेड इंडिया बनाएंगे। और ये जो रोल प्ले करा था, सबसे इम्पॉर्टेंट रोल हमारी जो है इंडियन हिस्ट्री में ये प्ले करा गया था बाय सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी उस समय पे हमारी कंट्री के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी थे और होम मिनिस्टर भी थे। उस समय पे जब ये इतनी बड़ी मुसीबत हमारे सामने थी कि प्रिंसली स्टेट चाहे तो अलग हो जाए, चाहे पाकिस्तान के साथ चली जाए, चाहे इंडिया के साथ आ जाए, तो at that time Sardar Vallabh Bhai Patel ji, तभी आपको पता है आयरन मैन ऑफ इंडिया बोला जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। आज आप उनके हिस्टोरिक रोल के बारे में पढ़ोगे, उन्होंने ये जिम्मेवारी ली, उनके ऊपर ये जिम्मेवारी गई कि वो जाएंगे, ये five six five princely state के राजाओं से मिलेंगे और उनको कन्विंस करेंगे कि आप इंडिया में ही रहिए, आप इंडियन यूनियन के अंदर ही रहिए। एंड ये काम उन्होंने करा अपनी डिप्लोमेटिक पावर से, अपनी स्किल से, अपनी जो है परसुएशन की स्किल से। यानी कि परसुएशन मतलब क्या होता है, आप किसी को मना लो, अपनी बातचीत करना, अपनी पॉलिटिक्स, अपनी सूझबूझ से उन्होंने फाइव सिक्स फाइव जो है प्रिंसली स्टेट्स के रूलर्स को मना के इंडियन यूनियन का हिस्सा बनाया। फॉर इंस्टेंस आपको एक एग्जांपल बता रखा है कि आसान काम नहीं था कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी गए और राजाओं को कहा इंडिया में रहो और वो मान गए, नहीं, बहुत प्रॉब्लम्स आई होंगी, वो सब उन्होंने डील करी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल बता रखा है जो सौराष्ट्र रीजन था गुजरात का, उसमें फोर्टीन बिग स्टेट्स थी और वन वन नाइन स्मॉल state, यानी कि चौदह बड़े राजा और वन वन नाइन स्मॉल राजाज होंगे, उसमें भी कुछ कुछ यूनिट्स होंगी और, और अलग अलग डिफरेंट एडमिनिस्ट्रेशन थी। सबको मनाना था कि बी विद इंडिया, ठीक है। नेक्स्ट एक और गवर्नमेंट ने कहा था, पहली गवर्नमेंट की अप्रोच क्या थी कि कुछ भी हो जाए इंडिया के और टुकड़े नहीं होने चाहिए, हर कंट्री स्टेट इंडिया के साथ ही रहे। सेकेंड गवर्नमेंट की हमारी अप्रोच क्या थी, the government was prepare to be flexible in giving autonomy to some regions, यानी कि अगर राज्य को मनाना पड़ा कि हाँ आप हमारी कंट्री के साथ आइए तो ऑटोनॉमी दे दी जाएगी, थोड़ी बहुत ऑटोनॉमी मतलब होता है कुछ पावर दे दी जाएगी और जो भी जनता चाहती है उनके डिमांड को फुलफिल करा जाएगा, जो भी डिमांड्स होंगी उन रीजन के लोगों की उसको फुलफिल करा जाएगा। Thirdly, in the backdrop of partition, which brought into focus the contest of demarcation of territory, यानी कि जो टेरिटरीज हमारी मार्क करनी थी, अभी हमारी कंट्री में उस समय पे टेरिटरी सही से मार्क नहीं, आज ये मैप देखो तुम, ये मैप देखो, ये आज के इंडिया के मैप से कितना डिफरेंट है। ये देखो आप, ये, ये आप राजस्थान, ये गुजरात, ठीक है, ये आप महाराष्ट्र देखो, बॉम्बे, this is Hyderabad. आपको यहाँ पे अपनी सारी स्टेट आज के समय की दिख रही है, नहीं, बाउंड्री सही से मार्क नहीं थी, ब्रिटिशर्स तो अपने हिसाब से बाउंड्री चला के मार्क कर रहे थे। तो थर्ड, लोग चाहते थे कि बाउंड्री अच्छे से मार्क हो, कि हमारी लैंग्वेज वाले लोगों की हमारी अपनी स्टेट बन जाए, हमारे कल्चर वालों की ये स्टेट अपनी बन जाए। तो ये था कि इन सब की डिमांड्स को भी हम लोग फुलफिल करा जाएगा। तो ये तीन गवर्नमेंट की अप्रोच थी। पहला, हर प्रिंसली स्टेट को मर्ज करना होगा इंडिया के साथ में, एंड दूसरा कि हम फ्लेक्सिबल रहेंगे, जो उनकी डिमांड्स होंगी कुछ ऑटोनॉमी देनी पड़ेगी तो देंगे, एंड थर्ड कि जो टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स हैं इंडिया के अंदर या फिर जो टेरिटरी लोग चाहते हैं कि इस तरीके से हमारी स्टेट बने, वो सब फुलफिल करा जाएगा, लोगों की हर मांग को पूरा करा जाएगा। ये हमारी गवर्नमेंट ने कहा कि ठीक है, अभी अब जो है चल रहा है, हम जैसी ही हमारी प्रॉपर इंडियन यूनियन बन जाएगी तो हम इन सब चीज़ों के ऊपर डिसीजन लेंगे। और thank God 15 अगस्त 1947 से पहले पीसफुल नेगोशिएशन के साथ, यानी कि अच्छे से शांति से बातचीत करके बहुत सारी ऐसे स्टेट्स थी जिन्होंने कहा कि हम जो है इंडियन यूनियन का हिस्सा बनेंगे, यानी कि बहुत सारे रूलर्स, प्रिंसली स्टेट्स के रूलर, राजा लोग जो थे वो मान गए थे इंडिया के साथ आने को। एंड उन्होंने साइन करा था एक document, instrument of accession, which means that उनकी स्टेट अग्री कर गई थी इंडियन यूनियन का पार्ट बनने के लिए, ठीक है। तो 565 में से सभी, मतलब आप मान लो most of the princely state के राजाओं ने कहा yes we will be with India. But problem आती है कुछ स्टेट्स के साथ में, उनका नाम क्या है, number 1 Junagadh, second Hyderabad, third Kashmir, fourth Manipur. ये यहाँ चारों में हमें सबसे ज़्यादा मुसीबत झेलनी पड़ी। क्या थी मुसीबत हम देखते हैं। तो जूनागढ़ में क्या हुआ, जूनागढ़ की प्रॉब्लम में क्या हुआ, इसको सॉल्व करा गया बाय प्लेबिसाइट। प्लेबिसाइट क्या होता है, जनता का वोट डलवा के उनसे पूछा गया आपको इंडिया के साथ रहना है या नहीं रहना है, आपको इंडियन के यूनियन में मर्ज होना है या नहीं होना है। तो वहाँ पे सबने प्लेबिसाइट में यही कहा, वोट करा कि नहीं हमें इंडिया के साथ रहना है, हमें डेमोक्रेसी चलानी है अपनी कंट्री में। तो उसके बाद जूनागढ़ जो है इंडिया यूनियन में मर्ज हो जाती है, ठीक है। कश्मीर के बारे में आप चैप्टर 8 में पढ़ोगे। अब हम पढ़ते हैं हैदराबाद एंड मणिपुर में क्या होता है। तो हैदराबाद के बारे में जैसे मैं आपको बता चुकी हूँ, ये आप फोटो में देख सकते हो, ये निज़ाम है हैदराबाद की, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं, ठीक है। अब हैदराबाद में क्या होता है, हैदराबाद लार्जेस्ट प्रिंसली स्टेट थी इंडिया की उस समय पे, मतलब बहुत बड़ी प्रिंसली स्टेट थी हैदराबाद इंडिया की। उस समय के हैदराबाद में आज के महाराष्ट्र के भी काफ़ी सारे एरिया आते हैं, मैप में देखो कर्नाटका के, आंध्र प्रदेश के। तो सिर्फ आज वाला हैदराबाद नहीं था, कर्नाटका के काफ़ी हिस्से, आंध्र प्रदेश के काफ़ी हिस्से, बहुत सारे मिलाकर पूरी ये हैदराबाद बन रखी थी। हैदराबाद का जो राजा थे उस समय पे रूलर थे, उनका नाम था निज़ाम, उनको निज़ाम कहा जाता था। और ये बहुत अमीर थे, वर्ल्ड के रिचेस्ट मैन में एक ये उस ज़माने में आया करते थे, ठीक है। अब निज़ाम ने क्या कह दिया कि उन्हें इंडिपेंडेंस स्टेटस चाहिए हैदराबाद के लिए, वो एक अलग कंट्री बनाएंगे हैदराबाद। और उन्होंने साइन कर दिया stand still agreement in with India in November 1947 कि अभी मेरा स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट है। और फिर बातचीत चल रही थी, यानी कि उन्होंने अभी नहीं आ रहा मैं इंडियन यूनियन में हम मरने हो हमें तो अलग कंट्री बनानी है अपनी। एंड बातचीत चल रही थी इंडियन गवर्नमेंट और जो है निज़ाम के बीच में कि अब देखा जाएगा कैसे इंडियन गवर्नमेंट बना रही है, नहीं अलग कंट्री मत बनाइए, और निज़ाम कह रहे हैं कि हम अपनी अलग कंट्री बनाएंगे। तो जो है इस दौरान क्या हुआ, जो निज़ाम की जनता थी हैदराबाद स्टेट में, जो निज़ाम की जो प्रजा थी, जो उनके रूलर, उनके रूल के अंडर में लोग रहा करते थे, वो निज़ाम के रूल से खुश नहीं थे। स्पेशली तेलंगाना रीजन में जो हैदराबाद का तेलंगाना रीजन था, वहाँ पे जो लोग थे वो बहुत परेशान थे निज़ाम के रूल से। निज़ाम बहुत उनका रूल अत्याचार करते थे, तो लोग उनके जो है खिलाफ खड़े हो गए। इवन जो वुमेन थी, लेडीज़ भी जो है वो निज़ाम के रूल से परेशान थी। निज़ाम के रूल के अंडर में बहुत उन पर अत्याचार होते थे, तो उन्होंने भी मूवमेंट को ज्वाइन करा। हैदराबाद टाउन में मूवमेंट शुरू हुआ, क्योंकि हमने ब्रिटिशर्स से आज़ादी मूवमेंट कर, करके हासिल करी थी, तो हैदराबाद के लोगों ने निज़ाम से आज़ादी पाने के लिए मूवमेंट करा, ठीक है। बेसिकली तेलंगाना रीजन के पीजेंट्स ने करा था। हैदराबाद को नर्व सेंटर बनाया गया इस मूवमेंट का, और जो हैदराबादी कांग्रेस पार्टी थी उन्होंने इस मूवमेंट को चलाया, क्योंकि जैसे हर एक मूवमेंट को आगे बढ़ाने के लिए एक पार्टी की ज़रूरत होती है, तो इस मूवमेंट के फोरफ्रंट में हैदराबादी कांग्रेस थी। तो जब लोग सड़कों पर उतर आए कि नहीं हमें तो इंडियन यूनियन के साथ रहना है, हमें अलग हैदराबाद नहीं बनानी है, तो निज़ाम ने क्या करा, निज़ाम के पास अपनी एक अपनी मिलिट्री थी, अपनी एक जो उनकी आर्मी थी, उसको कहते थे रज़ाकर्स।
छोड़ दिया।
उन्होंने जनता के ऊपर जो हैदराबाद में प्रोटेस्ट कर रही थी रज़ाकर्स को कि जो करो इनके साथ में, इन्हें मारो पीटो, ये प्रोटेस्ट को बंद करो। और रज़ाकर की एट्रोसिटीज़ नो न्यू बाउंड्स, यानी कि वो बहुत ब्रूटल वे में लोगों के साथ डील करते थे। उन्होंने लोगों का मर्डर करना शुरू करा जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, वुमेन को जो है अबडक्ट कर लिया, किडनैप कर लिया, रेप करना शुरू कर दिया, लूट करनी शुरू कर दी इधर उधर हैदराबाद के लोगों के यहाँ। उन्होंने टारगेट करा पर्टिकुलरली नॉन मुस्लिम्स को। और जो है इस समय पे अब हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिर डिसीजन लिया कि भाई हमारे हमारे लोग हैं, हमारी जनता के साथ क्या हो रहा है, एंड लोग वहाँ पूरी जनता चाहती थी कि भैया इंडिया के साथ मर्ज होना है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑर्डर पास करा आर्मी को टू टैकल the situation. फिर इंडियन आर्मी गई हैदराबाद में, वो निज़ाम के जो ये रज़ाकर्स थे उनके साथ उन्होंने फाइट करी, ठीक है, उनके साथ इंडियन आर्मी ने जो है जो है बेसिकली निज़ाम की फोर्सेस को हरा दिया। सितंबर 1948 में Indian army moved into the control the Nizam forces. हम लोग गए, हमारी आर्मी गई वहाँ पे। After a few days of intimate fighting, यानी कि पूरी फाइटिंग होने के बाद निज़ाम ने सरेंडर कर दिया। This led to Hyderabad accession to India. तो भाई जब हमने निज़ाम के रजाकर्स को हरा दिया तो फिर वो जो है इंडिया में मर्ज हो गए। तो this was the case of Hyderabad. अब हम जाते हैं मणिपुर का केस। तो भाई मणिपुर में क्या होता है, few days before independence Maharaja of Manipur जिनका नाम था बोधा चंद्रा, उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन कर दिया और ये कहा कि जो है हम इंडियन गवर्नमेंट में तब मर्ज होंगे जब इंटरनल ऑटोनॉमी मणिपुर की हम खुद संभालेंगे। Internal autonomy and external autonomy होते हैं। देखो एक्सटर्नल ऑटोनॉमी में क्या होता है, आप अभी थर्ड चैप्टर में पढ़ोगे एक्सटर्नल रिलेशन वाले, थर्ड है फोर्थ है, फोर्थ चैप्टर में पढ़ोगे कि एक कंट्री के ना एक्सटर्नल रिलेशंस होते हैं, एक्सटर्नल मैटर भी होते हैं कि बाकी कंट्रियों के साथ कैसे डील करेगी, डिफेंस पॉलिसी क्या होगी एंड ऑल that.
बहुत सारे कि वो
और इंटरनल मैटर क्या होते हैं कि जो अपनी स्टेट है उसमें कैसे टैक्स लगेंगे, जनता का टैक्स कहाँ जाएगा और कैसे जनता के साथ डील करा जाएगा, ये इंटरनल ऑटोनॉमी में आता है। तो राजा जी ने साइन करा इस बात पे कह के कि इंटरनल ऑटोनॉमी तो मैं अपने पास रखूँगा, एक्सटर्नल ऑटोनॉमी आपके पास आ जाती है और इंडिया का मर्जर बन जाएगी, इंडिया में मर्ज हो जाएगी जो है मणिपुर, इंडिया के हिस्सा बन जाएगी, ठीक है।
बट इंटरनल ऑटोनॉमी मणिपुर की राजा के पास ही रहेगी, ठीक है। Under the pressure of public opinion Maharaja held election in Manipur in June 1948। उसके बाद भाई अब इंटरनल ऑटोनॉमी मतलब कि अंदर जो हो रहा है मणिपुर के वो तो राजा जी के हाथ में था ना, वैसे इंडिया का मेंबर है, बाहरी जो कुछ फैसले लेने होंगे वो इंडियन गवर्नमेंट लेगी। तो भाई मणिपुर के लोगों ने महाराजा जी के ऊपर जो है दबाव डाला और कहा कि हमारी कंट्री में, हमारी मणिपुर के अंदर इलेक्शन करवाओ। तो उन्होंने इलेक्शन करवाए। मणिपुर में जून 1948 में इलेक्शन हुए और आपको पता है ये हमारी कंट्री के फर्स्ट ऐसे इलेक्शन हुए थे जो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे हुए थे। वैसे तो हमारा वही हुआ ना जो हमारा पहला इलेक्शन था 1950 वाला, वो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे हुआ था, बट उससे पहले भी मणिपुर में इलेक्शन हो गए थे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के इलेक्शन हुए थे, यानी कि मणिपुर की स्टेट के इलेक्शन हुए थे ये, और उसको जो है उन्होंने करवाया था यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पे। तो आप ये याद रखना। तो फर्स्ट पार्ट ऑफ इंडिया, पहली बार हुआ था ऐसे इंडिया के किसी हिस्से में इलेक्शन हुए थे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के बेसिस पे। और उन्होंने क्या कहा था राजा जी को कि आप बना दो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। वो पढ़ा था ना नेपाल में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनी थी, वैसे ही मणिपुर के लोगों ने कहा कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बना दो जो है मणिपुर को, ठीक है। तो राजा जी लोगों की बात मान जाते हैं मणिपुर के और वहाँ इलेक्शन करा देते हैं और जो है मणिपुर के अंदर क्या बन जाती है, एक स्टेट गवर्नमेंट भी बन जाती है और जो है और एक राजा भी जी भी होते हैं जो रूल करेंगे मणिपुर के इंटरनल पॉलिटिक्स को। और वैसे मणिपुर इंडिया का हिस्सा था, जो मणिपुर की बाहरी पॉलिटिक्स है वो सब इंडिया देखेगा, ठीक है। अब तो इंदर क्या हुआ, जब लेजिस्लेटिव असेंबली बन गई, यानी कि इलेक्शन हो गए, मणिपुर की एक लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब मणिपुर की स्टेट गवर्नमेंट बन गई, ठीक है। अब आप लोग जिस भी स्टेट में रहते हो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है ना, स्टेट गवर्नमेंट है ना, और एक हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है। तो जो मणिपुर की लेजिस्लेटिव असेंबली बनी, स्टेट गवर्नमेंट के इलेक्शन के बाद जो असेंबली बनी, उनमें से कुछ ऐसे लोग थे जिनको क्वेश्चन था रिलेटेड टू the Manipur का merger in India, related to Manipur को इंडिया में मर्ज कराने को लेकर। कौन थे वो आप ये देखो, जो स्टेट कांग्रेस थी, जो मणिपुर के जो स्टेट थी उसके जो कांग्रेस के लोग थे, जो कांग्रेस पार्टी के लोग थे, वो तो चाहते थे कि इंडिया के अंदर फुली मर्ज हो जाए मणिपुर, बट जो अदर पॉलिटिकल पार्टीज थी वो ये नहीं चाहती थी, ठीक है, कि मणिपुर को ऐसे मर्ज कराए, फुली मर्ज हो जाए जो है वो जो है इंडिया के साथ। The government of India succeeded in pressurizing the Maharaja into signing a merger agreement in September 1949, ठीक है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या करा, जो महाराजा थे उनको परस्यू कर लिया कि आप मर्जर एग्रीमेंट पे साइन कर दो सितंबर 1949 में। और जब उन्होंने महाराजा ने ये साइन करा था तो तब उन्होंने ये डिसीजन जो पॉपुलरली इलेक्टेड लेजिस्लेटिव असेंबली थी उनसे बिना पूछे कर दिया। अब मर्जर एग्रीमेंट पे साइन करना मतलब कि अब जो वो इंटरनल ऑटोनॉमी जो है पूरी राजा के हाथ में थी, ये सब वो सब भी एंड हो गया था। अब तो फुली तरीके से इंडिया के साथ मणिपुर मर्ज हो गया था।
This cause a lot of anger and resentment in Manipur. इससे लोगों के बीच में बहुत गुस्सा हुआ और एंगर हुआ कि राजा ने बिना हमारे से पूछे, बिना हमारे से जाने कैसे पूरा मर्जर एग्रीमेंट साइन कर दिया। एक बार हमसे तो पूछ लेते, जो हमारे लोगों ने जो है असेंबली बनाई थी उससे तो पूछ लेते। इसलिए वहाँ पे जो है लोग नाखुश हो गए।
And the and
Repercussions of this are still being felt. अभी भी कुछ ना कुछ नाराज़गी से रिलेटेड जो है देखी जाती है, ठीक है। तो ये मणिपुर का केस हुआ था that, uh, fully merger करा लिया गया था मणिपुर का without the assent of the popularly elected assembly. लोग जनता के, आप बेसिकली कहो कि जनता की चूज करिए असेंबली से बिना पूछे राजा जी ने मर्जर एग्रीमेंट साइन कर दिया था, है ना। तो आप ये फोटो देख सकते हो कि कैसे ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी है और ये राजा जी की फोटो बनी हुई है।
okay so.
वो क्या कह रहे हैं, no no don't get up your highness, just give me this that what will do. यानी कि ये दिस क्या है, एक्सटर्नल अफेयर। एक्सटर्नल अफेयर में क्या आया, डिफेंस एंड कम्युनिकेशन। किससे, बाहर के देशों से, कि बाहर के देशों के लिए तो ये इंडिया का ही हिस्सा है, डिफेंस सब कुछ जो है इंडियन यूनियन, इंडियन गवर्नमेंट समझाने की सेंट्रल गवर्नमेंट, जो इंटरनल पॉलिटिक्स है आप रख लो। तब ये कह के जो है मणिपुर को इंडिया में मर्ज करा लिया गया था। बाद में फुली मर्जर हो जाता है सितंबर 1949। अब आएगा नेक्स्ट टॉपिक और अब आप जानोगे एक न्यू प्रॉब्लम जो अब हमें फेस करनी थी, सॉल्व करनी थी। दो प्रॉब्लम, तो चैप्टर का नाम क्या है, Challenges of Nation Building. ये चैलेंज, पहला चैलेंज Nation Building का क्या देखा, पार्टीशन, कि कैसे पार्टीशन के दुख से हम उभरे, कैसे पार्टीशन को हमने फेस करा, क्या क्या हुआ पार्टीशन के दौरान। दूसरी प्रॉब्लम क्या हुई, ये इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट की, उसमें गवर्नमेंट ने क्या कहा, सारी जिम्मेवारी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने ली एंड गवर्नमेंट की जो अप्रोच रही वो सही रही एंड फाइनली हर प्रिंसली स्टेट को इंडिया के साथ मर्ज करा लिया गया। थैंकफुली, thank God, India के और टुकड़ों में जो है इंडिया नहीं बटा जो है, और हमारा इंडिया एक यूनिटी एंड डाइवर्सिटी बना। अब वो यूनिटी एंड डाइवर्सिटी कैसे बना कि इतने सारे अलग-अलग भाषाओं के लोग, कल्चर के लोग खुश होकर इंडिया में रहते हैं, अब आप वो जानोगे। अब तीसरा चैलेंज था बाय द कंट्री के सामने जो था वो था डेमार्केशन ऑफ इंटरनल बाउंड्रीज, ठीक है। यानी कि अब हमें अपनी कंट्री की बाउंड्रीज को, स्टेट की बाउंड्रीज को ऐसे मार्क करना था कि वो हर लैंग्वेज के, हर कल्चर के लोगों को जो है रिफ्लेक्ट कर पाए और सब यूनिटी में रह पाए। ड्यूरिंग कॉलोनियल रूल, जब ब्रिटिशर हमारे पे रूल कर रहे थे, जो स्टेट बाउंड्रीज थी वो ड्रॉ हुई थी इधर और एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस, जो ब्रिटिशर को सही लग रहा था, एडमिनिस्ट्रेशन मतलब काम काज चलाने के लिए, कार्य करने के लिए, जो ज-, देश को च-, हित चलाने के लिए जो उनको सही लग रहा था, अच्छा यहाँ से ट्रेड सही से होता है, यहाँ पे ये वाली स्टेट में ये चीज़ सही से हो रही है, अपने हिसाब से उन्होंने बाउंड्रीज मार्क कर रखी थी हमारे कंट्री की। That simply coincided with the territories annexed by the British government. इन्होंने अपनी मर्जी से जो है अपनी बाउंड्रीज मार्क करी थी। बेसिकली प्रिंसली स्टेट की अलग कर दी थी, जो बाकी जगह बची थी उनको इन्होंने अपना बना लिया था, ब्रिटिश प्रोविंसेस।
अब हमारे नेशनल मूवमेंट जब हो रहे थे, जब हम आज़ादी का लड़ाई के लिए जो है मूवमेंट चला रहे थे, तब हमारे नेशनल लीडर्स ने प्रॉमिस करा था कि जब हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी मिल जाएगी तो हम हर लैंग्वेज के लोगों की डिमांड पूरी करेंगे कि वो सब लोगों के लिए स्टेट बना दीजिए, हर कल्चर के लोगों के लिए स्टेट बना दी जाए। जब हमें इंडिपेंडेंस मिल जाएगी तो हम आपकी इस बात को मानेंगे। इवन 1920 में ही 1920 में ही जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, उन्होंने अपना नागपुर सेशन करा था। वन मार्क क्वेश्चन गाइज याद रखना। और उन्होंने ये प्रिंसिपल को खुद में ही लागू कर लिया था अपनी कंट्री के अंदर ही। उन्होंने अपनी कंट्री के अंदर ही many provincial Congress committees were created by linguistic zones, यानी कि हर लैंग्वेज की उन्होंने कमेटी बना दी थी अपने कांग्रेस के अंदर ही, which did not follow the administrative division of British India, यानी कि जो लैंग्वेजेस की अलग-अलग लैंग्वेजेस की कमेटी बना दी थी कांग्रेस के अंडर में ही, जहाँ पे लोग अपने विचार प्रकट करते थे और आगे की चीज़ों को देख रेख करते थे। तो यानी कि लैंग्वेज आज के समय में लैंग्वेज के बेसिस पे ही तो स्टेट है और कल्चर के बेसिस पे जो लोग गुजराती बोलते हैं गुजराती कल्चर फॉलो करें, गुजरात, महाराष्ट्र मराठी बोल रहे हैं महाराष्ट्रियन कल्चर फॉलो करें महाराष्ट्र, ठीक है, यूपी हो गया हमारा, बिहार हो गया हमारा, पंजाब हो गया हमारा, ठीक है, Kerala is there, Tamil is there, ठीक है, तमिलनाडु is there. तो सब क्या है, कल्चर के बेसिस पे, लैंग्वेज के बेसिस पे बनी हुई स्टेट कैसे बनी, इस प्रोसेस के थ्रू बनी जो अभी आप पढ़ोगे। अब थिंग जो लीडर्स ने प्रॉमिस तो करा था, ठीक है भाई आज़ादी मिल जाएगी, जो जो आपकी लैंग्वेजेस की डिमांड है, जो आपकी कल्चर की डिमांड है, वैसी आपकी स्टेटहुड आपको ग्रांट कर दी जाएगी, वैसे वैसी स्टेट बना दी जाएगी। बट जब हमारे को इंडिपेंडेंस मिली, पहले हमने देखा पार्टीशन, उसके बाद हमने और प्रॉब्लम्स देखी, तो अब हमारे लीडर्स ने इस बात को पोस्टपोन करना शुरू कर दिया, इस फैसले को कि हम प्रिंसली स्टेट का भी तो मर्जर कराया, तो हमारे लीडर्स ने इस फैसले को थोड़ा पोस्टपोन कर दिया, हाँ अभी रुक के देखेंगे, ठीक है जी रुक के करेंगे इस बात को, क्योंकि डर लग रहा था कि अगर ये भी कहा जाता था कि अगर एक लैंग्वेज के बेसिस के लोगों को एक स्टेट में बंद दिया गया कि आपकी लैंग्वेज के सब लोग तुम एक स्टेट में रहो, इस कल्चर को फॉलो करने वाले, तो ये भी डर था कि कहीं कल को आके वो लोग अपनी अलग कंट्री घोषित ना कर दे कि भाई हम अपनी एक अलग कंट्री बना रहे हैं, ये भी डरते उस समय पे। तो इसलिए जो है, हाँ, और memory of partition still fresh थी, डर लग रहा था कि इस तरीके से जो है जब नई तरीके से बाउंड्रीज मार्क करी जाएंगी, पार्टीशन में भी तो यही हुआ, कितनी किलिंग एट्रोसिटीज़ हुई, तो डर लग रहा था। तो इसलिए हमारे नेशनल लीडरशिप जो है इस वाले जो है इशू को पोस्टपोन कर रही थी कि थोड़े समय बाद हम बाउंड्रीज को दोबारा मार्क करेंगे। बट हमारे ये पोस्टपोन करना जो है, जो है जनता को अच्छा नहीं लगा और जनता ने प्रोटेस्ट करने शुरू हुए। सबसे पहला प्रोटेस्ट होता है, इसका नाम है विशाल आंध्रा मूवमेंट, जो आपको याद रखना है। सबसे पहला प्रोटेस्ट होता है प्रेजेंट डे तमिलनाडु के अंदर, ठीक है। Protest began in Telugu speaking areas of Madras province. ये फोटो देखो, मद्रास प्रोविंस देखो, ये ओल्ड मद्रास प्रोविंस है। अब इसमें कौन-कौन सी जगह है, तमिलनाडु भी आता है इसमें, आज के समय का तमिलनाडु के हिस्से भी हैं, आंध्र प्रदेश का हिस्सा भी है, केरला का भी है और कर्नाटका का भी है। यहाँ पे इतने सारे कल्चर के, इतने सारे लैंग्वेजेस के लोग इकट्ठे रह रहे थे ओल्ड मद्रास प्रोविंस के अंदर। तो यहाँ पे जो है, यहाँ के लोगों ने विशाल आंध्रा मूवमेंट लॉन्च करा और कौन से लोगों ने लॉन्च करा था? तेलुगु स्पीकिंग एरिया। जो ओल्ड मद्रास के तेलुगु भाषा बोलने वाले लोग थे, उन्होंने जो है मूवमेंट लॉन्च करा और उन्होंने कहा कि उन्हें चाहिए अपने लिए एक सेपरेट स्टेट, कंट्री नहीं, एक सेपरेट स्टेट चाहिए जो होगी आंध्रा प्रोविंस यानी कि आंध्र प्रदेश, और जहाँ पे जो है तेलुगु स्पीकिंग लोग रहा करेंगे। Nearly all the political forces in Andhra region were in favour of linguistic reorganisation of the Madras province, यानी कि हर एक इवन वहाँ पे भी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ वगैरह थी, जो पॉलिटिकल लीडर्स वगैरह थे, वो भी चाहते थे कि भाई हम अब लैंग्वेजेस के बेसिस पे हमारी जो ओल्ड मद्रास प्रोविंस है उसका डिवीजन कर दिया जाए, ठीक है। इस मूवमेंट को जो है सब बहुत तेज़ी से ये मूवमेंट फैलना शुरू हो जाता है। लोग प्रोटेस्ट करते हैं कि गवर्नमेंट हमारी बात मानो, हमारी स्टेट अपनी बना दीजिए, हमारे को आंध्र प्रदेश बना दीजिए, तेलुगु स्पीकिंग लोगों के लिए ओल्ड मद्रास प्रोविंस में से हमें आंध्र प्रदेश बना दीजिए। इस मूवमेंट में एक बहुत बड़ा जो लीडर थे कांग्रेस के, वो थे पोती श्रीरामुलु, ठीक है। ये वेटरन गांधी ने कहा जाता है, यानी कि ये गांधी जी के प्रिंसिपल को बहुत फॉलो करते थे। इन्होंने क्या करा, ये they he went off indefinite fast, इन्होंने फास्ट अनटिल डेथ करा कि जब तक हमारी गवर्नमेंट बात नहीं मानेगी तब तक हम जो है फास्ट करेंगे, जब तक जो है हमारी मांगे पूरी नहीं की। अनफॉर्चुनेटली क्या होता है, छप्पन दिन के फास्ट के दौरान जो है पोती श्रीरामुलु की डेथ हो जाती है और जैसे ही उनकी डेथ होती है तो बहुत लोगों पर गुस्सा आ जाता है कि हमारे इतने बड़े लीडर की डेथ हो गई, जन गवर्नमेंट ने हमारी बात नहीं मानी है, एंगर शुरू हो जाता है और भाई वो वायलेंस शुरू हो जाता है, दंगे, लोगों का अनरेस्ट, वायलेंस जो है शुरू हो जाता है। People in large number took on the streets, लोग सड़कों पे आ जाते हैं, बहुत लोगों को चोटें लगती हैं, बहुत लोगों को फिर पुलिस फायरिंग करके रोकती है तो उनकी जानें जाती है। And several legislation resign in the in their protest. बहुत सारे लोग जो थे मद्रास के, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया अपनी पोस्ट से कि नहीं हमारे को तो है, आपने गलत कर रहे हो आप हमारे साथ। तो फाइनली जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं अनाउंस करते हैं formation of separate Andhra Pradesh, यानी कि आंध्र प्रदेश बनता है दिसंबर 1952 में। तो फाइनली 19, अभी देखो 47 में तो हमें इंडिपेंडेंस मिली, तो 48, 49, 50, 51, ये चार सालों तक इस बात को पोस्टपोन करा जा रहा था क्योंकि बाकी चैलेंजेस से डील करा जा रहा था। तो जब ये हुआ तो 1952 में फाइनली आंध्र प्रदेश को जो है बना दिया जाता है एक न्यू सेपरेट जो है स्टेट की तरह। अब देखो उस कुछ समय बाद हमारा मैप ऐसे देखने लग गया और पहले आप देख रहे हो कि हमारा मैप कैसे था, ठीक है। चलो अभी भी देखो आप, this is also not complete, ये आंध्र प्रदेश बन गया, this is Madras लिखा है, केरला है, कर्नाटका अभी भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी भी बहुत कुछ होना था, तो अभी आप आगे जानोगे। तो बेसिकली आंध्र प्रदेश तो बन जाता है। अब आंध्र प्रदेश बनने के बाद में बाकी और लैंग्वेजेस के लोग, बाकी और स्टेट में जो बाकी लैंग्वेजेस के लोग रहते हैं वो भी कहते हैं हमें अपनी अपनी जो है स्टेट बनानी है। जैसे आप देख सकते हो ये प्राइम मिनिस्टर जी है, ये गुजरात, महागुजरात, ये संयुक्त कर्नाटका, बृहन महाराष्ट्र, ये विशाल आंध्रा लिखा है तो एवरीबडी स्टार्टेड डिमांडिंग तो अब गवर्नमेंट को लगा कि भाई अब इसके लिए तो एक प्रॉपर कमेटी बिठानी पड़ेगी जो ये सब जो है फैसले लिया करेगी। तो इसलिए जो है हमारी कंट्री अपॉइंट करती है, कंट्री की गवर्नमेंट अपॉइंट करती है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन 1953 में। वन मार्कर क्वेश्चन याद रख लो, इंपॉर्टेंट है, जो देखेगा कि कैसे जो है रीड्रॉइंग ऑफ बाउंड्रीज होगी स्टेट की, कैसे कल्चर और लैंग्वेज के बेसिस पे स्टेट बनाई जाएगी। The commission accepted the report that boundaries of the state should reflect the boundaries of different languages. इस कमीशन ने कहा ठीक है, अब ऐसी कंट्री हमारी बनेगी जहाँ पे अलग अलग लैंग्वेजेस के बेसिस के लोग इकट्ठे रहेंगे और उनकी एक स्टेट बना देंगे, ठीक है। On this basis the report the state reorganisation act was passed in 1956। फिर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास हुआ 1956 में और इस एक्ट से 14 स्टेट्स बनी और 6 यूनियन टेरिटरी बनी, यानी कि पूरा कामकाज चला ये 53 से लेकर 56 के बीच में, एंड 14 नई स्टेट्स बनी और 6 यूनियन टेरिटरीज फाइनली इंडिया के मैप पे आ जाती हैं, ठीक है।
लास्ट
चीज़ आपको पढ़नी है कि क्यों जो है इन इशू को पोस्टपोन करा जा रहा था और जब ये नई नई स्टेट्स बन जाती है, स्टेटहुड ग्रांट कर दी जाती है, तो भी क्या डर था हमारे लीडर्स को। तो one of the most important concern in the early years was that कि अगर ये सेपरेट स्टेट बना दी जाएगी, जैसे तेलुगु लोगों के लिए अलग बन गई, गुजराती लोगों के लिए अलग बन गई, तो ये अगर लिंग्विस्टिक बेसिस पे अगर अलग सेपरेटिज्म कर दिया जाएगा हमारी कंट्री का, तो इससे हमारी कंट्री की यूनिटी पे इफेक्ट पड़ेगा। लीडर्स को शुरू में ऐसा लग रहा था, ठीक है, बट फाइनली लिंग्विस्टिक स्टेट्स बनाने को हमारे लीडर्स मान जाते हैं एंड हम ऐसा होप करते हैं कि भाई ये लिंग्विस्टिक और कल्चर के बेसिस पे जब हम स्टेट बनाएँगे तो ये हमारी कंट्री की यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगी। शुरू में डर भी लग रहा था ऐसा ना हो कि भाई ये स्टेट के लोगों को इकट्ठा कर दिया, एक लैंग्वेज एक कल्चर के, कल को एक है हम अपनी अलग कंट्री बना रहे हैं, बट थैंकफुली thank God ऐसा नहीं होता है। आज 50 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं हमें लैंग्वेज के बेसिस पे स्टेट्स बनाए हुए, हमें जो है इंडिपेंडेंस हासिल करे हुए इतने साल हो चुके हैं। आज तक हम लोग जो हैं अच्छे से यूनिटी इन डाइवर्सिटी में रह रहे हैं। पहले क्या था, पहले हमें लग रहा था कि शायद ये चीज़ हमारे लिए अच्छे वर्क ना करे, बट क्या हुआ, ये चीज़ हमारे लिए इतनी बेनिफिशियल साबित हुई। आज के समय में हम क्या यूनिटी इन डाइवर्सिटी, हम भारतीय हैं, हमारे यहाँ इतने सारे कल्चर हैं, we are a beautiful country. क्योंकि हमने जो प्रॉब्लम्स आ रही थी ना कि जो कल्चर के लोग डिमांड कर रहे हैं, जो लैंग्वेज के लोग जो डिमांड कर रहे हैं, हमने उनकी हर डिमांड को फुलफिल करा, लोग संतुष्ट हुए, सेटिस्फाइड हुए and they wanted to live in India and जो है वो भी हैप्पीली इंडिया में फिर सब लोग इकट्ठे रह पाए। तो जो पहला डर था ना वो पार्टीशन की वजह से था, तो वो सब डर निकल जाते हैं एंड फाइनली हम लोग आज के समय पे यूनिटी इन डाइवर्सिटी हैं। We can say that linguistic state and the movement for the formation of the states change the nature of democratic politics also. और सेकेंडली क्या हुआ, ये जो लिंग्विस्टिक भाषा के बेसिस पे, कल्चर के बेसिस पे जो स्टेट बनाने का जो डिमांड हुई, इससे हमारी पॉलिटिक्स भी चेंज हुई। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स के ज़माने में ना पॉलिटिक्स का रास्ता सिर्फ अमीर अमीर लोगों के लिए खुला हुआ था, ज़्यादा ज़्यादा थे गरीब लोग भी थे, मिडिल क्लास लोग भी थे, फार्मर्स भी थे, ऐसे लोग भी जिनके जो है इंग्लिश नहीं आती थी, बट ज़्यादा अगर आप कहो तो ज़्यादा इंग्लिश स्पीकिंग जो लोग थे, जो ज़्यादा पढ़े लिखे एजुकेटेड लोग थे, वही पॉलिटिक्स में एंटर कर पाते थे। अब जब लैंग्वेज और कल्चर के बेसिस पे लोगों ने डिमांड करी कि हमें अपनी स्टेट बनानी है, तो उस समय पे लोकल पीपल जिनको इंग्लिश नहीं आती थी, जिनको अपनी मातृभाषा आती थी, जो लोकल पॉलिटिक्स में वो इन्वॉल्व हुए और पार्ट टू पॉलिटिक्स खुल गया हर एक इंडियन के लिए जो चाहता है पॉलिटिक्स में एंटर करना, ठीक है। तो जब लिंग्विस्टिक बेसिस पे स्टेटहुड की डिमांड हुई तो हमारे इंडिया का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर भी बदला कि सिर्फ इंग्लिश स्पीकिंग लोग ही पॉलिटिक्स में नहीं जा रहे थे। Each and every person who want कि हाँ मुझे पॉलिटिक्स में एंटर करना है, वो अपनी लैंग्वेज बोल रहे हैं, अपने कल्चर को फॉलो कर रहे हैं। Even illiterate also they enter the politics, ठीक है। अब अब ऑल लिंग्विस्टिक स्टेट का क्या फ़ायदा हुआ? एक्सेप्टेंस ऑफ प्रिंसिपल। हमारे डाइवर्सिटी हमने उसे एक्सेप्ट करा, हमने ये नहीं कहा कि नहीं इंडिया में ऐसे ही रहना होगा, हमने हर एक डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करा। When we say that India adopted democracy, जब हम कहते हैं हमने अडॉप्ट करी है डेमोक्रेसी, इसका मतलब ये नहीं हमने बस एक डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया, नहीं गाइज, और इलेक्शन करें, नहीं, हमने डेमोक्रेसी लागू करी है असली दुनिया में, असली तरीके से, असली वर्ड्स के हिसाब से। डेमोक्रेसी मतलब क्या है? जनता की हर इच्छा को, मान्य इच्छा को पूरा करा जाए, जनता अपने हिसाब से अपनी कंट्री को चलाए, जो वो चाहती है वो पूरा हो, डेमोक्रेटिक फ्रेमवर्क में इलेक्शन कराए जाए। तो हमारी कंट्री में ये सब कुछ पॉसिबल हुआ एंड हमने डेमोक्रेसी को सिर्फ लागू, सिर्फ बोला नहीं डेमोक्रेटिक कंट्री बनाएंगे, लागू करा अपनी कंट्री में, ठीक है। तो डेमोक्रेसी इन अदर वर्ड्स वो associated with plurality of ideas and ways of life. Plurality of ideas मतलब अलग अलग आइडियाज़ के लोग खुशी से रह पाए डेमोक्रेटिक कंट्री में, हर वेज ऑफ लाइफ के अलग कल्चर, लैंग्वेज, तरीके के लोग इकट्ठे रह पाए, रिलीजन के लोग, तो वो सब हमारी कंट्री में पॉसिबल हुआ। Much of the politics in later period was taken place within this framework, ठीक है। अब फास्ट फॉरवर्ड, ये आप लोगों का होमवर्क है, ये आप देख लो। ये वाले जो टॉपिक है यहाँ से मैप वर्क आएगा, यहाँ आपको बताया गया है कौन से ईयर में कौन सी स्टेट बनी, कौन से रीजन से। You can look at this map, यहाँ पे गिवन है, इसको रीड कर लो, ये मैप वर्क में डेफिनेटली आएगा। विद this ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है, Challenges of Nation Building. अब अगर गाइस आपको इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं, चलो इस चैप्टर के हम फर्स्ट पेज पे चलते हैं। अभी इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं आपको तो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की अलग वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। उसके बाद अगर आपको इस चैप्टर के जो है गाइज वो देखना है, अ, अगर मैं आपको कहूँ तो, अ, नोट्स अगर चेक करने तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी गिवन है और कुछ नोट्स मैंने पिन कमेंट में भी पिन कर दिया, इंस्टा चलाते हो तो पिन कमेंट के शॉर्ट नोट्स रिवाइज कर लो। कोई क्वेरीज है तो पूछ सकते हो, मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and best of luck.